नमस्ते संजीव सर, कैसे हैं आप?
नमस्कार नमस्कार।
आ, पहले तो जन्म दिवस की बहुत बहुत बधाइयाँ। अभी आपका चार दिन पहले जन्म दिवस था, तो उसकी सबसे पहले बधाइयाँ। चालीस के हो गए आप?
<laughs> नहीं, मैं पचास से भी ज़्यादा हूँ।
लगते नहीं ना, इसलिए मैं पूछा। आ, वैसे पता है मुझे पचास के हो गए होंगे अभी तक तो, लेकिन लगते नहीं, इसलिए मैंने थोड़ा जोक। दूसरा ये कि जस्ट एक ईमेल से आपने ये रिस्पॉन्ड किया, एक छोटे से चैनल है हमारा, अभी शुरू शुरू हुआ है, उसके लिए आपने हामी भरी, तो उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। क्योंकि आप इतने सारे विषयों के बारे में जानते हैं, इकोनॉमिक्स, हिस्ट्री, और अभी तो इकोनॉमिक्स पे इतना काम कर रहे हैं तो थोड़े शायद बोर भी हो गए होंगे कि सब बात करके सब कोई इकोनॉमिक्स पे ही सवाल पूछता है। तो आज हम इकोनॉमिक्स पे बात ना करके और जो आपके एक्सपर्टीज़ हैं, चाहे urban प्लानिंग है चाहे हिस्ट्री है, उस पर बात ज़्यादा करेंगे। अभी हम यहाँ पे नॉर्थ ब्लॉक में बैठे हैं, बहुत शीघ्र ही इसको म्यूज़ियम बना दिया जाएगा और यहाँ से लेकर इंडिया गेट तक पूरा का पूरा कायाकल्प होने वाला है, Central Vista जो बन रहा है। एक तरफ तो वो लोग हैं जो कहते हैं कि ये बनना ही नहीं चाहिए, दूसरे वो लोग हैं जो मानते हैं कि बनना चाहिए, लेकिन एक क्रिटिसिज्म ये आता है कि जो इसका architecture है वो कहीं ना कहीं जो मॉडर्न उसको बोल सकते हैं, जो हिंदू architecture से इंस्पायर्ड नहीं है, जो इंडियन architecture है जो हमारा पहले का होता था उससे इंस्पायर्ड नहीं है। इसके ऊपर आप क्या कहना चाहेंगे? और ख़ासकर कि इस इसको एक बहुत बड़ा अपॉर्चुनिटी था कि वो जो जो कला थी, वास्तुकला थी जो खो गई थी, उसको वापस पाने का, तो वो कहीं ना कहीं अपॉर्चुनिटी जो हमारे पास, आप उसको कैसे देखते हैं जो आज का architecture बन रहा है Central Vista का, और सारे एयरपोर्ट्स बन रहे हैं, इतना सारा इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार हो रहा है, तो उसको कैसे देखते हैं आप?
तो पहले तो मैं ये कहूँगा कि <clears throat> इस जो Central Vista को लेकर जो बहस कंट्रोवर्सी जो चल रही है वो खामखा ऐसे ही बिना किसी मतलब किसी भी हाँ हाँ मतलब किसी इंफॉर्मेशन के बिना ही किया जा रहा है। जो लोग इस पे मतलब कंट्रोवर्सी खड़ा करने में लगे हुए हैं उनको ये समझना चाहिए कि पहले ये हम लोग स्टेजेस में करेंगे, एक बार में नहीं है। तो पहले मैं समझा दूं दर्शकों को कि ये प्रोजेक्ट है क्या। तो दिल्ली के राजपथ जो राष्ट्रपति भवन से इंडिया गेट तक की जो ये लकीर है, उसके इर्द गिर्द जो बिल्डिंग्स हैं उनकी आधुनिकीकरण के बारे में ये है। अब <clears throat> जो रायसीना हिल पे जो जो बिल्डिंग है वो क्या है? साउथ ब्लॉक, नॉर्थ ब्लॉक और राष्ट्रपति भवन। तो राष्ट्रपति भवन को लेकर कोई छेड़छाड़ नहीं की जा रही है। साउथ ब्लॉक और नॉर्थ ब्लॉक है, हम लोग अभी नॉर्थ ब्लॉक में हैं।
यहाँ समस्या ये है कि बिल्डिंग्स तो बहुत देखने में बहुत अच्छी हैं, लेकिन ये आधुनिक ऑफिस के लिए ये सही नहीं है, क्योंकि ये ये <clears throat> एक ज़माने में बनाए गए थे। एयर कंडीशनिंग वगैरह चल जाती हैं बहुत मुश्किल से, लेकिन इसमें तार लगाना, आप बाहर जाके देखेंगे कि वाईफाई वगैरह लगाने के लिए बहुत इसमें बहुत ही परेशानी है। जबकि ये बिल्डिंग जो हैं, इनका दूसरा कोई इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। जैसे कि हमारी इस प्राचीन सभ्यता को दिखाने के लिए लोगों को कोई अच्छा सा एक म्यूज़ियम नहीं है, एक छोटा सा नेशनल म्यूज़ियम है, तो क्यों नहीं इन्हीं बिल्डिंग्स को म्यूज़ियम में परिवर्तित कर दिया जाए। अगर हम लोग इसको आ, मतलब इनकी आधुनिकीकरण करना ही है तो हम लोगों को ऑफिस यहाँ से पहले निकालना ही पड़ेगा। यहाँ अगर ऑफिस भी रखना चाहते हैं तो हमको अब पहले निकाल के फिर उसको ठीक ठाक करना पड़ेगा। तो जब हमको निकाल ही रहे हैं तो क्यों ना इन बिल्डिंग को और किसी एक माने अच्छे किसी प्रयोग में लाला जाए। तो एक ये सोच है और शायद यही किया जाएगा कि चूँकि हमारे देश में एक नेशनल म्यूज़ियम नहीं है जो मतलब इंटरनेशनल स्टैंडर्ड का है, क्यों ना इन बिल्डिंग का इसी के लिए उपयोग किया जाए। और <clears throat> इससे एक ये लाभ भी होगा, एक तो इन जो ये जो ऊंची ऊंची सीलिंग्स हैं, मतलब ये जो पुराना architecture है उनका जो इसका जो शोभा है उसको सभी जनरल पब्लिक सब जनता देखे, उसका आए यहाँ। और ये जो साइज़ है इसमें मतलब ये जो हमारे जो अवशेष हैं उनको ठीक तरीके से हम लोग दिखा पाएंगे। तो एक ये अच्छी चीज़ है। दूसरा है कि यहाँ पार्क, गार्डन, बाग जो हैं उनके भी लोग इस्तेमाल कर पाएंगे। मैं तो सिर्फ ऑफिस आता हूँ, चला जाता हूँ। यहाँ जो सामने ही देखेंगे कितना अच्छा अच्छा जगह है, यहाँ लोग आएंगे, पिकनिक मनाएंगे, नीचे रेस्टोरेंट्स होंगी, तो मतलब एक पब्लिक स्पेस हो जाएगा। आप अगर जाएंगे
और बिल्कुल राज राष्ट्रपति भवन के सामने
राष्ट्रपति भवन के, राष्ट्रपति भवन तो वैसे राष्ट्रपति भवन ही रहेगी, लेकिन बैकड्रॉप में अच्छा होगा, फोटो लेंगे।
बैकड्रॉप में पिक्चर्स तो खींच सकते हैं। बिल्कुल
मतलब आप अगर अमेरिका में जाएंगे, वॉशिंगटन, हाँ वॉशिंगटन डीसी में देखेंगे तो वहाँ भी वही म्यूज़ियम है, लोग मॉल, उसको मॉल कहते हैं, वहाँ दौड़ने के लिए जाते हैं, पिकनिक के लिए जाते हैं। तो ये एक यहाँ ऐसा टाइप माहौल होगा। दूसरा है, अब अब इस पहाड़ी से अब नीचे जाएंगे तो वहाँ देखेंगे कि ये बोट क्लब वगैरह के जो वहाँ उसको नाली ही कह सकते हैं क्योंकि वो लेक तो है नहीं, तो जो भी है उनको भी साफ़ किया जा रहा है। और पहले आपको मालूम होगा, आप अगर दिल्ली के हैं, कि वहाँ एक बदबू सी आती थी, वहाँ कीचड़ सा रहता था, मतलब उसको इस्तेमाल नहीं कर पाते थे। दूसरी बात है कि साल में दिल्ली में चार महीने हैं जब यहाँ मतलब माहौल अच्छा रहता है, धूप में बैठते हैं, सर्दी में मज़ा आता है। लेकिन वही समय है जब हम लोग यहाँ रिपब्लिक डे का परेड करते हैं, ठीक है। तो अब क्या होता है कि <clears throat> इस समय हम, हम लोग इसका इस्तेमाल कर ही नहीं पाते हैं, क्योंकि वहाँ नहीं नहीं हम लोग पहले तो सबको हटा देते हैं, सिक्योरिटी होगा, फिर वहाँ बैठने की जगह नहीं है।
और वो बाहर बैठने के भी बहुत अच्छी जगह नहीं
तो ये जो <clears throat> राजपथ के दो साइड में जो मतलब पार्क है, उसको पहले तो हम लोग साफ़ कर रहे हैं। वहाँ जो वो <clears throat> जो नालियाँ ही कह सकते हैं जैसे, उनको फिर से साफ़ कर रहे हैं, उनको उनकी सौंदर्यीकरण की जा रही है। फिर वहीं पहले से फिटिंग लगाया जा रहा है, जिससे कि जब रिपब्लिक डे के लिए हम लोग स्टैंड वगैरह लगेंगे ना, तो वो एक हफ्ते में फटाफट लगा दिया जाएगा। तो मतलब उस पूरे इलाके को दो तीन महीने के लिए जो हम जब बंद कर देते हैं, उसको करने की ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि पहले से ही वहाँ तार अंडरग्राउंड लगाया जा रहा है, ड्रेनेज रहेगा, उसको मैं स्टैंड वगैरह लगाने के लिए उसका वो फिटिंग रहेगा, तो फटाफट लग जाएगा। और अगर किसी कारण से दूसरे इवेंट्स भी करना चाहते हैं वहाँ, तो वो भी कर सकते हैं। और मेरा कहना है कि इस राजपथ को पूरी तरह से, मेरे ख्याल से, ये प्लान में नहीं है, मेरे ख्याल से इसको पेडेस्ट्रनाइज भी कर देना चाहिए, चाहे बच्चे वहाँ साइकिल चलाएं, दौड़ें। और वैसे भी हम लोग अंडरग्राउंड पैसेजेस बना दे रहे हैं, क्योंकि जो क्रॉस रोड्स हैं उन पे तो फिर भी ट्रैफिक की ज़रूरत है, लेकिन जो राजपथ है, वो जो लकीर है, उस पर किसी की ज़रूरत ही नहीं है। कितने लोग हैं कि अगर कोई राष्ट्रपति भवन से इंडिया गेट जाना चाहता है तभी इस, इसका प्रयोग किया जाता है, हाँ, और वो साल में एक बार होता है, बाकी समय उसकी आप रहने दीजिए, उसको पेडेस्ट्रनाइज कर दीजिए, रिपब्लिक डे के लिए खोल दीजिए, रिपब्लिक डे पे उस पर परेड वगैरह करने के बाद फिर बंद कर दीजिए। वहाँ लोग बच्चे आएंगे दिल्ली के लिए, मतलब एक अच्छा सा शहर के बीच में एक ओपन स्पेस हो जाएगा जो सब इस्तेमाल कर सकते हैं। और कुछ लोगों का कहना था कि हमारे ये हम लोग यहाँ पहले आइसक्रीम खाने जाते हैं। हाँ भैया, आइसक्रीम खाने आइए ना, और भी अच्छा होगा, आपको गाड़ी नहीं, गाड़ी के लिए नया सा पार्किंग कर दिया जाएगा, वहाँ पार्क करके आप दौड़िए, हाँ हाँ आराम से इत्मीनान से खाइए, आइसक्रीम भी खाइए, रोलर स्केटिंग कीजिए, दौड़िए, साइकिलिंग कीजिए, सब हम पेडेस्ट्रनाइज कर देंगे।
तो मतलब आइसक्रीम खा सकते हैं
तो इसका अभी आधुनिकीकरण इस तरीके से किया जा रहा है। अब रहा <clears throat> इसकी इर्द गिर्द के जो बिल्डिंग्स हैं। अब पहला जो बिल्डिंग जिसका बनाया जा रहा है वो है <clears throat> पार्लियामेंट। अच्छा, अभी जो बिल्डिंग है वहाँ देखने बहुत सुंदर है, लेकिन उसका प्रयोग जब किया जाता है तो उसमें भी जैसे नॉर्थ ब्लॉक साउथ ब्लॉक में जैसे हमारे उनके जो मुश्किलात मुश्किलात दिखती हैं वही है कि वहाँ वही वहाँ भी तार नहीं है।
वो विमल पटेल जी का
वो जब बनाया गया था ऊंचे ऊंचे सीलिंग के थे, उसको एयर कंडीशनिंग लगाया नहीं जा सकता ठीक से, उसको बैठने के लिए जगह नहीं है। हमारे कितने सांसद हैं लोकसभा में, पाँच सौ पैंतालीस, तो उनके बैठने के लिए भी ठीक से जगह नहीं है। तो हमें एक और उसका भूकंप से वो भी उसका जो जो अर्थक्वेक अर्थक्वेक प्रूफ किया जाता है वो भी नहीं है क्योंकि
अच्छा वो भी वो बहुत अभी रिसेंटली शुरू हुआ है।
हाँ ये सब चीज़ें तो पिछले तीस चालीस साल में ये सब टेक्नोलॉजी ज़रूर क्योंकि ये तो भूकंप होता ही रहता है यहाँ।
और दिल्ली जैसे एरिया में तो ज़रूरी है भूकंप से करना।
तो उस बिल्डिंग में बहुत तरीके के खतरे भी हैं और और आधुनिक जो तकनीक टेक्नोलॉजी है उसका भी उस वहाँ प्रयोग ठीक से नहीं किया जा सकता है। तो हमें एक ये इस सरकार ने नहीं, इसके पिछले दो 2012 में शायद इन इन सब समस्याओं का उल्लेख किया गया था।
2012 में।
तो इसलिए एक नया सा बिल्डिंग बनाया जा रहा है, उसका हाँ तो उसको आपको दिख रहा है।
उपयोगिता तो समझ में आती है, ये तो ज़रूरी है।
तो अब प्रश्न ये है कि इसका architecture क्या होगा। देखिए एक एक मोटा मोटा जो ढांचा है वो तो आधुनिक तरीके से बनाना ही पड़ेगा। हम लोग उस पुराने तरीके से अब वो कंस्ट्रक्शन होता भी नहीं और वो जो अर्थक्वेक प्रूफिंग है वो हम नहीं कर पाएँगे। तो उसका जो ढांचा है वो मॉडर्न ही बनेगा। हाँ अब बाहर का जो नक्शा है वो कैसा है, तो उसमें हम लोग इंडियन एलिमेंट्स डालेंगे और जो आर्किटेक्ट हैं बिमल पटेल जी, उनको ये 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 उन, उनका भी यही मत है कि इसमें इंडियन एलिमेंट्स डाले जाएँगे, मॉडर्न एलिमेंट्स भी डाले जाएँगे।
अच्छा।
और <clears throat> इसको आप अगर देखना चाहते हैं कि उनकी सोच क्या है तो देखिए ये काशी विश्वनाथ में का काम जो हो रहा है वही कर रहे हैं। और वहाँ तो आपने देख रहे हैं कि हम लोग साफ तो किए हैं, कुछ पुराने बिल्डिंग भी उतारे गए, लेकिन जो सबसे प्राचीन मंदिर हैं उनको फिर ठीक से निकाला गया है, उन पे इनके जो architecture है वो पुराने स्टाइल में ही किया गया है। और पूरे भारत से वहाँ का मतलब जो architecture तैयार वहाँ के एलिमेंट्स दिखेंगे। तो यहाँ भी यही करेंगे। हम भी चाहते हैं कि अब कि मतलब पूरे देश, हाँ सौ दो सौ साल में एक नया ऐसा मतलब पब्लिक प्रोजेक्ट ऐसा हर साल तो बनेगा नहीं।
क्योंकि ये रोज रोज तो बनता नहीं, सौ दो सौ साल में कभी।
तो हाँ पूरे देश में जो कला और पर्टिकुलरली स्कल्पचर और इत्यादि और पेंटिंग इत्यादि का जो जो कलाएँ हैं उनको वहाँ मतलब अच्छी तरह से प्रेजेंट किया जाए, वो तो सभी का यही मत है। ऐसा नहीं है कि ये मेरा मत है, ऐसा कोई मैं अभी तक नहीं मिला हूँ जिसका ये मत नहीं है। तो यही किया जा रहा है। दो तीन एक्सपेरिमेंट्स भी होंगी, शायद कुछ ठीक से नहीं हुआ तो उसको चेंज भी कर सकते हैं, ऐसा नहीं है कि भगवान का दिया हुआ है, तो इसका किया जा सकता है और किया भी जा रहा है। अब रहा बाकी बिल्डिंग्स के। अब कोई भी अगर शास्त्री भवन या <clears throat> रेल भवन में, कृषि भवन में कभी गया है तो उसको मालूम होगा कि इन बिल्डिंग्स का कोई मतलब कोई खासियत है ही नहीं। वो आ, हाँ बने नाइनटीन फिफ्टी सिक्सटीज़ में बने होंगे, हाँ हाँ आफ्टर इंडिपेंडेंस बने हैं और उनकी कोई खासियत है नहीं है वैसे एक फंक्शनल बिल्डिंग है।
ये तो अभी रिसेंटली बने होंगे वो। हाँ आफ्टर ढांचा सा खड़ा कर दिया सरकारी।
हाँ ढांचा सा खड़ा खड़ा कर दिया वही पीडब्ल्यूडी architecture जो है वही है। उसके अंदर आप जाएँगे तो देखेंगे मतलब लीकेज है टॉयलेट का जो ये बदबू रहती है छाई हुई है मतलब बहुत बुरा हालत है। वो कभी ना कभी उनको तोड़ के नया सा बनाना पड़ेगा। तो सिर्फ एक प्लान बनाया गया है कि इनको धीरे धीरे तोड़ा जाएगा बनाया जाएगा। आप इस पर आप एक तर्क किया जा सकता है कि हाँ इनका architecture अलग से किया जाए वो सब ठीक है। अभी वो बन नहीं रहे हैं। अभी जो बनाया जा रहा है ये सिर्फ ये राजपथ के इर्द गिर्द का ये जो जो बाग हैं और नो संसद का जो बिल्डिंग नहीं हुआ अभी तक तैयार नहीं हुआ।
अच्छा उसका जो architecture अभी तैयार नहीं हुआ है।
ये ये
वो स्क्वायर से दिख, दिखा रहे थे जो प्रेजेंटेशन
हाँ स्क्वायर स्क्वायर तो बहुत तरीके के हैं। मोहनजोदड़ो और हड़प्पा के सभ्यता के समय से भी स्क्वायर दिख रहे हैं।
वो बाहर का मेरे ख्याल से अभी डिज़ाइन तैयार नहीं हुआ।
नहीं बाहर का डिज़ाइन तैयार नहीं भी नहीं है और देखिए ढांचा आधुनिक ही बनेगा। उसके ऊपर जो हम लोग डिटेलिंग करेंगे वो हाँ उतना ही है वही कर सकते हैं।
उतना ही बहुत है।
वैसे भी हम लोग पूरी तरह से तो बदल नहीं सकते हैं क्योंकि एयर कंडीशनिंग तो लगाना ही पड़ेगा वाईफाई के लिए इंतज़ाम करना ही पड़ेगा और ऑफिस जो है तो ऑफिस ही है। हाँ ये कोई मतलब हम लोग वो मतलब कोई सिर्फ ऐसे ही बनाया नहीं रही है ये कोई एक कोई फंक्शनल काम के लिए बनाया जा रहा है ऑफिस ही चलेंगे ना वहाँ से। तो कुछ ऐसे चीज़ हैं जो चाहे ना चाहे उनको लगाना ही पड़ेगा हमें लिफ्ट भी लगाना पड़ेगा एस्केलेटर भी लगाना पड़ेगा और पार्किंग के लिए इंतज़ाम करना ही पड़ेगा।
सही बात है। मतलब लार्जर इस क्वेश्चन को थोड़ा एक्सपेंड करें तो अर्बन प्लानिंग की जब बात आती है प्रधानमंत्री जी का ये विजन था कि 2014 से पहले कि 100 Smart Cities बनाना पड़ बनाना चाहिए हमको। लेकिन उसके बाद अभी लोगों का ये क्रिटिसिज्म आना शुरू हुआ है कि कहाँ गए वो सौ Smart Cities. तो इसमें मैं देखता हूँ कि कहीं ना कहीं लोगों को एक तो Smart Cities का कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है और दूसरा कि सिटीज़ भी उनका जो इंडिया में कम से कम ये मानते हैं कि जैसे चंडीगढ़ ये ऐसे सिटी बनना चाहिए, खुले खुले रोड होने चाहिए, सब जगह फिक्स्ड, यहाँ पे ये यूज़ कर लिए, यहाँ पे कमर्शियल यूज़ के लिए, और फिर वो कहते हैं कि ये तो सिंगापुर जैसा है। आपने सिंगापुर में भी काम किया है, आपने चंडीगढ़ के ऊपर भी काफ़ी स्टडी किया है, आप जानते भी हैं अर्बन प्लानिंग का, तो इसके ऊपर क्या, कैसे हमारे जो Smart Cities हैं सौ दो सौ जो भी, हर कोई सिटी को स्मार्ट ही करना चाह रहे हैं हम, तो वो कैसे आगे बढ़ना चाहिए उस पर?
तो पहले ये एक चीज़ समझ लीजिए कि लोग सोचते हैं कि स्मार्ट सिटी का मतलब है ये डिजिटल टेक्नोलॉजी से किस कुछ लेना देना है, ऐसा नहीं है।
हाँ।
आपका स्मार्टफोन और स्मार्ट सिटी में कोई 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 लिंक नहीं है।
लोग कंफ्यूज हो जाते हैं।
हाँ लोग हाँ तो ये सोचिए तो स्मार्ट किस किस दृष्टि से हम लोग इसको स्मार्ट कह रहे हैं। देखिए ये है कि <clears throat> स्वाधीन हो जाने के बाद कि जो भी हम लोगों ने शहर बनाए हैं, उन लोगों का आप एक अजीब चीज़ देखेंगे कि आप ये तमिलनाडु में देखें शहर या गुजरात में देखें या असम में देखें, ये सब एक ही जैसे दिखते हैं।
सब एक
जबकि हमारा जो ये परंपरा में देखेंगे, जो पुराने शहर है कॉलोनियल पीरियड के और उसके पहले के भी, हाँ हाँ काफ़ी विविधता इसलिए है कि कि क्लाइमेट जो भी है, जलवायु हर जगह अलग है, उसे उसके हिसाब से बनाया गया है।
काफ़ी विविधता है। उसके हिसाब से बना सकते
वहाँ और बड़े शहरों के लिए कुछ चाहिए, आ, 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 मंदिर वाले जहाँ मतलब पिलग्रिमेज साइट है उनके लिए अलग कुछ चाहिए। तो इलाके के सोच विचार, उसके जो उसकी जो फंक्शनल उसका यूज़ होगा उसी के हिसाब से बनाया गया है। अब क्या हुआ कि <clears throat> 1950 के बाद जो हम लोग शहर बनाए हैं उनको हम लोगों ने एक टेम्पलेट के हिसाब से बनाया, क्योंकि ये किसी के हमारा उस समय की उस समय की जो सोच थी कि ये टॉप डाउन है, कोई यहाँ प्लानिंग कमीशन में बैठेंगे सबको बताएँगे कि आप ऐसे शहर बनाइए क्योंकि यही शहर बनाने की तरीके ये प्रणाली है।
टॉप डाउन वाला जो हाँ।
तो क्या हुआ है उससे कि हर जगह एक ही किस्म के शहर बने हैं और अभी पिछले 20 साल में फिर भी प्राइवेट मॉल वगैरह थोड़े बने हैं, एयरपोर्ट बने हैं, थोड़े थोड़ा अलग अलग कैरेक्टर है, लेकिन उसको छोड़ के आप देखेंगे वही पीडब्ल्यूडी वाला एक architecture है, एक बक्से जैसा है, हाँ हाँ, उसमें सीमेंट लगेगा, कुछ खिड़कियाँ बनेंगी और वो वैसे ही पीड़ हाँ वो आप अब थोड़ा सा शीशा लग गया उस पर, बस यही है।
थोड़ा करेक्टर बदला है। हाँ बॉक्स हर जगह शीशे का
तो ये क्यों है? इसलिए है कि हमने हमारी जो बिल्डिंग कोड्स हैं उनमें इसी तरीके के architecture को एकदम कोडिफाई कर दिया है। तो ये क्यों किया है? क्योंकि वही एक सोच थी कि यही कुछ मतलब केंद्र में बैठ के, प्लानिंग कमीशन में बैठ के सब ऐसे इसी तरीके के शहर बनना चाहिए, ये बताएँगे आपको।
फंडिंग भी शायद उससे रिलेट होती है।
फंडिंग ही उसी उसी हिसाब से है, building codes, laws, municipal rules जो हैं सभी उसी आधार पे। तो Smart Cities की ये जो सोच ये है कि <clears throat> इससे काफ़ी भिन्न है। ये है कि देखिए स्मार्टनेस क्या है? स्मार्टनेस ये है कि आप परिस्थिति के अनुसार शहर को उस तरीके से बदलें या उस तरीके के बिल्डिंग बनाएँ या urban planning करें या जो भी है, जो भी अर्बन इंटरवेंशन करना चाहते हैं उस शहर की परिस्थिति के अनुसार करें। तो <clears throat> एक कंपटीशन किया गया, ये पाँच छः साल पाँच छः साल हो गए होंगे। उसमें हम लोग शहर के नागरिकों को पूछा कि भाई आपको क्या चाहिए।
हम्म।
हाँ, तो आप देख सकते हैं कि इसमें सोच में कितना बदलाव है।
कि एक ऊपर से बता रहे थे कि ये ऐसे ऐसे बनना चाहिए और अभी आप लोगों से पूछ रहे हैं।
कि आपको क्या तो देखिए तो अलग अलग शहरों के नागरिकों ने कहा कि हमको ये चाहिए ये चाहिए। जैसे इंदौर को लीजिए। इंदौर की ये सोच थी कि हम स्वच्छ होना चाहते हैं और इंदौर की क्या खासियत है कि स्ट्रीट फ़ूड। तो इंदौर में छप्पन बोल के एक बहुत प्रसिद्ध एक स्ट्रीट फ़ूड है तो उसको हम लोगों ने स्मार्ट सिटी, वो भी Smart Cities के हैं। अब कहीं और शहर में कहा कि हमारे पास अच्छा सा रिवर फ्रंट है तो उसको साफ़ कीजिए तो कि किसी शहर ने रिवर फ्रंट को सफ़ाई करने के लिए पैसा खर्च किया। और किसी ने कहा कि हमारे यहाँ ट्रैफ़िक की समस्या है तो हम लोगों ने एक ट्रैफ़िक का कंट्रोल सेंटर बनाया। तो अलग अलग शहरों में ऐसा नहीं कह रहा हूँ कि हर एक जो इंटरवेंशन है Smart Cities का सफल रहा होगा, नहीं हो सकता है। कितने सौ के करीब किए होंगे।
क्योंकि बहुत लेयर्स होती है आपका शहर की सोच।
हाँ कुछ अच्छे हुए होंगे, कुछ ख़राब हुए होंगे, लेकिन उस शहर ने अपनी सोच के विचारधारा, अपनी सोच से जो भी किया किया। अब हो सकता है कि हर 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 इंटरवेंशन सफल नहीं रहा है, लेकिन आपको तो मैंने एक दो उदाहरण दिए हैं, जैसे अब वाराणसी में भी जो पहले ऊपर हर शहर में होता है तार जो थे वो तार को ज़मीन के नीचे कर दिया, वो साफ लग रहा है, तो वो भी मैं कहूँगा कि वो सफल रहा है। ये काशी विश्वनाथ का साहब शायद अलग प्रोजेक्ट है, ये Smart Cities का नहीं है, पर फिर भी आपको विचारधारा दिख रही होगी कि ये किस तरीके का है कि एक जगह के लीजिए, उसको साफ कीजिए और उस जगह की परिस्थिति के अनुसार उसको वो इंटरवेंशन किया जाए।
और उसके ही उसको केंद्रित करके कहीं ना कहीं शहर की इमेज बनाने का।
हाँ, उस उस हाँ, तो उस शहर के अनुसार किया जा रहा है। अब पुरानी ये जो सोच थी कि हम लोग हर जगह चंडीगढ़ बनाएँगे, पहली बात यह है कि चंडीगढ़ में को एक शहर ही नहीं कहा जाता है, ये एक आ, सरकारी बाबुओं के रहने के लिए एक जगह है, वो शहर है ही नहीं। और उसको उसके लिए बहुत ज़मीन जायदाद लेके बनाया गया है, बहुत कम लोगों के रहने के लिए उस वो रह सकते हैं। अगर हम उसमें मुंबई जैसे डेंसिटी लाएँगे तो वो चल ही नहीं पाएगी। तो बहुत सारा ज़मीन जायदाद दे के तो फिर सबको राष्ट्रपति भवन में ही रहना चाहिए, तो और भी अच्छा है। तो ये कोई अर्बन प्लानिंग की ये कोई सक्सेस स्टोरी नहीं है। ये ये सिर्फ ये दिखाती है कि अगर आप बहुत ज़्यादा ज़मीन दे के जायदाद दे के बड़े बड़े बंगले बनाएँगे तो फिर लटियंस दिल्ली और भी अच्छा है।
और उसमें तो ये है ना चंडीगढ़ में तो सारे के सारे ही दो तीन करोड़ से नीचे तो कोई होगा नहीं कोठी जिसको बोलते हैं।
हाँ तो ये यहाँ तो ये नॉर्मल लोगों के रहने के लिए बनाया नहीं गया, ये एक सब्सिडी स्कीम है। हाँ, सरकारी बाबुओं के लिए। असली शहर अगर देखना है तो आपने सिंगापुर का जिक्र किया, हाँ मैंने सिंगापुर में बहुत साल काम किए। वहाँ आप अगर लैंड यूज़ देखेंगे तो बहुत डेंस है, मतलब कम से कम जगह में कितना सा वैल्यू एडिशन, कितना काम किया जाता है, उसी में अर्बन प्लानिंग का जो मतलब ये जो कला है उसी में है ना कि ज़मीन कितने कम ज़मीन पे आप कितना उसका मैक्सिमाइज कर सकते हैं। वही कला है।
और उसमें ऐसा भी है
ज़मीन बहुत सारा ले गए तो बहुत अच्छा है फिर तो कॉर्बेट पार्क और भी अच्छा प्लान है।
उनका तो लिमिटेड ही है, छोटा सा देश है।
हाँ तो उस हिसाब से करें। हमारे यहाँ भी जनसंख्या के हिसाब से हमारे पास भी लिमिटेड ही है।
बिल्कुल, अगर शहरों की बात की जाए तो कम से कम ये कहते हैं कि भारत सिंगापुर नहीं है, लेकिन शहर तो सिंगापुर हो सकते हैं।
हाँ शहर तो सिंगापुर जैसे हैं तो और भी तो डेंसिटी के हिसाब से हम लोगों को ज़मीन का जो एरिया है उसको उसी हिसाब से उसका इस्तेमाल करना चाहिए। तो <clears throat> ये कहना कि चंडीगढ़ बहुत अच्छा शहर है कि तो मतलब ये आप तो समझ ही नहीं पा रहे हैं कि, कि, कि क्या कर रहे हैं। उसमें तो कोई कला ही नहीं है। हाँ तो आप अगर नहीं तो मैं कहूँगा कि कॉर्बेट नेशनल पार्क और भी अच्छा है क्योंकि वहाँ तो कोई लेता ही नहीं है। हाँ तो ये कोई ये इसमें कोई कला ही नहीं है। कला ये है कि आप बहुत लोगों को एक सीमित जगह में अच्छी तरीके से जो स्वच्छ हो, जिसमें ट्रैफिक भी चले, आप जो काम करना चाहते हैं रहने के लिए ऑफिस लेजर एक्टिविटीज़ जो भी आपके लिए चाहिए वो एक जगह में हो और सीमित जगह में हो, जिससे पूरे लैंड वैल्यू का इस मतलब प्रयोग किया जा सकता है।
पता नहीं एक एक, एक मानसिकता है कि नए शहर बनाए ना तो ऐसे बनाए जैसे कि हमको पता है कि वहाँ पे नया शहर बनाना चाहिए।
तो हम साठ साल से यही कर रहे हैं ना तो बिखरा हुआ शहर बनता है। तो एक भी हम लोगों ने पिछले सत्तर साल में एक भी सफल शहर नहीं बनाया है। यही सोच के कारण, क्योंकि हम लोग सोचते हैं कि बिखर बिखरा जाएगा तो और भी अच्छा होगा। नहीं, इसमें क्या होता है, अर्बन कम्युनिटीज बिखर जाते हैं। अच्छे जो शहर हैं वो कॉन्सेंट्रेटेड शहर हैं, क्योंकि ये अर्बन कम्युनिटीज कॉन्सेंट्रेटेड तरीके से ही आपको हम लोग बना सकते हैं।
तो बनाने से ज़्यादा मैनेज करने पे कैसे गवर्न किया जाए उसको।
जी, मैं जी, जैसे आप देखिए, आप अगर मुंबई शहर लीजिए, आपको लगेगा इसमें बहुत भीड़ भाड़ है, इसमें मतलब और लोग आएंगे तो कैसे चलेगा, ऐसा नहीं है। ये अर्बन प्लानिंग के टूर मतलब ठीक से नहीं अर्बन प्लान करने के लिए ये समस्याएं हैं, ये डेंसिटी की वजह से नहीं है। आपको मैं उदाहरण देता हूँ। मुंबई के जो पूर्वी जो हिस्सा है पूरा जो है वो पोर्ट ट्रस्ट की ज़मीन है।
अच्छा।
हाँ, 22 किलोमीटर तक पूरा ये हाँ जो स्ट्रिप है, ये आप जहाँ ये ताज होटल है वहाँ से लेके ट्रॉम्बे तक जहाँ एटॉमिक एनर्जी है, वो पूरा जो स्ट्रिप है 22 किलोमीटर से भी ज़्यादा होगा, वो पोर्ट ट्रस्ट की ज़मीन है। वो पड़ी हुई है क्योंकि वहाँ पोर्ट अभी चलती नहीं है, जेएनपीटी चली गई है, जो जो भी पोर्ट का जो काम हो रहा है वो अब जेएनपीटी में हो रहा है, तो ये ज़मीन पड़ी हुई है, उसका हम लोग इस्तेमाल ही नहीं करते हैं। जबकि अगर और किसी देश में ऐसा एक मतलब एकदम समुद्र तट पे ऐसा एक ज़मीन पड़ा हुआ मिलता तो उसको हम लोग एकदम पुडोंग जैसे शंघाई में है या कनेरी वॉर्फ है लंदन में या सिंगापुर की ज़िक्र कर रहे थे तो वहाँ भी पूरा तो रीडेवलप्ड ही है।
ऐसे ही पड़ा हुआ है।
ऐसा ही पड़ा हुआ है। कलकत्ता में भी ये है, हुगली नदी के साथ जो है, गंगा के साथ किनारे, दोनों पुराने पुराने जूट मिल्स पड़े हुए हैं, उनके वेयर हाउस पड़े हुए हैं। क्यों उनको वेयर हाउस की क्या ज़रूरत है?
जाने का कोई मन नहीं करता।
अच्छे अच्छे नए कॉन्डोमिनियम बनाइए, ऑफिसेज बनाइए, पार्क बनाइए, मंदिर भी बनाइए। तो हम लोग इस्तेमाल नहीं करते। दिल्ली में भी ये हालत है।
तो इसको कैसे बदलें?
तो बदला, बदलने के लिए पहले तो आपको अपने, अपनी जो ये विचारधारा है उसको बदलना पड़ेगा कि शहर को सिर्फ गाँव के तरफ खींचते जाने से शहर का जो विकास हो रहा है वैसा नहीं है।
बचेगा या बढ़ेगा?
शहर की जो, शहर के अंदर जो पहले पुराने पड़े हुए हैं, जो ज़मीन है उसका पहले इस्तेमाल कीजिए, नहीं तो क्या कर रहे हैं, उपजाऊ ज़मीन पे हम लोग कब्जा कर रहे हैं, उस पर खेती करें या आप शहर बनाएं।
हम्म।
हर जगह जगह आप शहर बनाएंगे तो क्या हो रहा है उस पर, और हर जगह जाएंगे वहाँ ना ड्रेनेज है ना वहाँ मतलब गार्बेज क्लियरेंस का कोई प्रबंध है, तो ये टूटा जा रहा है। जबकि शहर के अंदर अगर कॉन्सेंट्रेटेड तरीके से करेंगे तो हम लोग कर पाएंगे, उसको मैनेज भी कर पाएंगे।
हम्म। आ, इसमें ये बात तो आपने सही की, लेकिन गवर्नेंस का स्ट्रक्चर भी कुछ चेंज करना चाहिए।
नहीं, आप इस पर बहुत बहस चलता रहता है, गवर्नेंस स्ट्रक्चर नहीं है।
जैसे मेयर सिस्टम को कई लोग बोल
नहीं, वो हम लोग बहुत, देखिए मेयरल सिस्टम से भी बदलाव हो सकता है, हमारा करंट कॉर्पोरेटर सिस्टम, दुनिया भर में हर तरीके के सिस्टम है और वो चलते हैं, हर सिस्टम से चल सकता है।
हो सकता है अभी के सिस्टम
ज़्यादा समय हम व्यर्थ इसमें लगाए रहते हैं, ये करना है, क्या करना है, ये मेयर आके क्या करेगा क्या, वो वो करो ना, उस पर कोई ध्यान नहीं देता है कि करना क्या है, किस तरीके से करना है, वो इलेक्शन कैसा होगा, उसी पे हम लोग बहस करते रहते हैं, जो उसका कुछ लेना देना ही है।
कि ये करना है वो करेगा कि वो कर लो ना।
दुनिया भर में हर तरीके के सिस्टम से अर्बन मैनेजमेंट चलता है, हर तरीके के सिस्टम है।
हम्म।
ऐसे देश हैं जहाँ डेमोक्रेसी ही नहीं है फिर भी शहर चल रहे हैं।
सब जगह ऐसे एग्जाम्पल्स हैं सब जगह मिलेंगे।
हाँ, चीन में डेमोक्रेसी नहीं है फिर भी चल रहा है, हाँ, वियतनाम में भी चल रहा है, दुबई में भी चल रहा है, पश्चिमी देशों में डेमोक्रेसी है वहाँ भी चल रहा है।
बिल्कुल।
हर तरीके के सिस्टम में मेन वो है कि आप लक्ष्य क्या है, लक्ष्य को देखिए, न कि कैसे करना चाहिए, कैसे इलेक्शन होना चाहिए, ये सब बेकार की बातें हैं।
क्योंकि मेन वो आप बोलते हैं ना कि फंडिंग है, फंडिंग की कोई दिक्कत
फंडिंग की भी कोई कमी नहीं है।
अच्छा, क्योंकि वही मेन क्रिटिसिज्म रहता है।
देखिए गरीब, देखिए ऐसी, हाँ, पहले हम लोग सोचते थे हम गरीब देश हैं, लेकिन इसीलिए हमारे शहरों की यह हालत है। हाँ, लेकिन हमसे भी गरीब है वियतनाम। आप जाइए हनोई देखिए, हो ची मिन्ह शहर में जाइए, देखिए कितना कितना साफ सुथरा है, उन्होंने कैसे मैनेज किया, कैसे किया है। क्योंकि जो भी मैनेज कर रहा है उसका लक्ष्य साफ है कि सफाई होना चाहिए, शहरों की मैनेजमेंट होना चाहिए, डेंसिफिकेशन होना चाहिए। हम लोग क्या कर रहे हैं, ये थ्योरी में ही चलाए जा रहे हैं, न कि देख रहे हैं कि हो क्या रहा है ज़मीन पे।
तीन चार चीज़ें जो ठीक कर लें तो सारे शहर ही अच्छे हो सकते
हाँ बस आपको गार्बेज क्लियरेंस ठीक करना है, सड़कों को ठीक करना है, ड्रेनेज ठीक करना है और अर्बन जो है उसको इवॉल्व करने देना है। न कि हम पहले से ही सोच रहे हैं कि शहर ऐसा ही होना चाहिए, ऐसा नहीं है। हर युग में शहरों की एक जो अर्थव्यवस्था में जो स्थान है वो बदलती रहती है, तो उस हिसाब से हम बदलते रहें। जैसे हमने वो मेट्रो बनाया है, हर मेट्रो से अब स्टेशन है, तो अब पहले वहाँ स्टेशन नहीं था तो उसका जो उस इलाके का जो जो मतलब हाँ उस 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 जगह की जो अर्थव्यवस्था है वो अलग थी।
अभी इकोनॉमी थोड़ा चेंज हो गया है।
अब वहाँ आपने एक स्टेशन बना दिया है तो वहाँ का जो आर्थिक ढांचा है वो वही बदल गया है, तो आप उस हिसाब से करेंगे ना, उसको आप डेंसिफाई करने दीजिए। और लेकिन ऐसा नहीं कि जो मर्जी वो करे। आपने जब सोच लिया है कि अब डेंसिफाई होगा तो उसको मैनेज कर लीजिए। कोई एक उस उसके होने के लिए ये बदलने, हाँ बदलते परिस हाँ और कुछ एकाध चीज होंगे जो जिसका प्रिजर्वेशन होना चाहिए, पुराने बिल्डिंग है कुछ है या कोई इकोलॉजिकली सेंसिटिव जोन है, उसकी आप देख रेख कर लीजिए।
बदलते रहिए मतलब ऐसा नहीं है कि एक जगह स्थायी नहीं रहना चाहिए समय के साथ बदलते रहो। बिल्कुल।
लेकिन पूरे जगह का एक मतलब एक जगह पे अटक जाए ये गलत है। आगे कैसे बढ़ेंगे, प्रगति कैसी होगी?
अभी Sanjeev sir new education policy आई है उसमें क्योंकि आपका इंटरेस्ट और आपका विशेष विशेषता है इसमें हिस्ट्री में तो उसमें मैं आपने पूछना चाहूँगा कि अभी नई टेक्स्ट बुक्स आने वाली हैं जिसमें रिकमेंडेशन ये भी है कि हिस्ट्री का भी चेंज होगा सारी टेक्स्ट बुक्स चेंज होंगी नया पाठ्यक्रम आ रहा है तो। आ, क्या ऐसी चीज़ें हैं जो हमको गलत सिखाई गई हैं या जो नहीं सिखाई गई हैं हिस्ट्री के syllabus में या हिस्ट्री के टेक्स्ट बुक्स में जो अभी आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि ये तो होना ही चाहिए? एंशंट हिस्ट्री से लेकर फ्रीडम जो मूवमेंट है हमारे क्रांतिकारियों का इतिहास है यहाँ तक उन्नीस तक उसमें क्या क्या ऐसी चीज़ें हैं जो पढ़ानी चाहिए या नहीं पढ़ाई गई हैं या जो गलत पढ़ाई गई हैं?
पहले मैं ये साफ कर देता हूँ कि ये मैं <clears throat> गवर्नमेंट ऑफिशियल के हैसियत से नहीं कह रहा हूँ, क्योंकि ये मैं मैं एक लेखक के हैसियत से कह रहा हूँ, क्योंकि ये और एक डिपार्ट हाँ हाँ ये एक इतिहासकार के हैसियत से कह रहा हूँ, क्योंकि ये काम और दूसरे किसी डिपार्टमेंट का है।
बिल्कुल बिल्कुल। इतिहासकार के
ये मैं ये ये मैं साफ बताना चाहता हूँ कि मैं लेखक के और इतिहासकार के हैसियत से कह रहा हूँ।
ये क्लियरेंस हम भी गवर्नमेंट एग्जीक्यूटिव के तौर पे नहीं पूछ रहे हैं एक हिस्टोरियन के तौर पे पूछ रहे हैं।
हाँ तो मैंने काफ़ी जगह ये जो लेक्चर्स वगैरह दी हैं, आपने देखा होगा कि <clears throat> हमारी हमारे इतिहास की जो ये धारा है उसमें से पहले तो भारतीय संस्कृति को इस तरीके से दिखाया गया है कि हम लोग हमेशा ही किसी दूसरे किसी आक्रमणकारी के दमन में रहे हैं। मतलब अंग्रेज़ आए थे, उन्होंने हम पे राज किया, उसके पहले मुगलों ने राज किया, उसके पहले किसी और ने राज किया, तुर्कियों ने राज किया, ऐसे करते करते आप जाएँगे तो एकदम शुरू से ही आर्य भी बाहर से आए थे। तो ये क्यों इस तरीके से क्यों लिखा गया है? क्योंकि जब अंग्रेज़ हमारे इतिहास को लिख रहे थे, वो ये दिखाना चाहते थे कि हम लोग हमेशा किसी और के नीचे रहे हैं। मतलब किसी और ने बाहर से आके हम पे आक्रमण किया, फिर हमारे पर राज किया कि हमारा कोई अपना अस्तित्व ही नहीं है, हमारा जो हमारे पास कोई अपना इतिहास तक नहीं है। यही वो दिखाना चाहते थे। तो उन्होंने क्या किया कि हमारे इतिहास से हर एक चीज़ को हटा दिया जो भारतीय अपने हाँ अपने दम से कर पाए। तो देखिए, आपको जैसे एक उदाहरण देता हूँ। आपको लगेगा हमारे इतिहास की किताबों को पढ़ के कि मुग़ल थे, फिर उसके बाद अंग्रेज़ आ गए। बीच के 80 साल जो मराठा हम पे राज कर रहे थे, उसको इस पे से हटा ही दिया गया है। फिर आप देखेंगे जैसे विजयनगर साम्राज्य के जो दक्षिणी भारत पे काफ़ी सारा, काफ़ी दक्षिणी भारत पे उनका राज रहा था, उनका उल्लेख ही नहीं है कहीं भी। फिर नॉर्थ ईस्ट में अहोम राजा जो थे 600 साल तक अहम साम्राज्य का हाँ असम में और नॉर्थ ईस्ट में कहीं दूसरे जगह भी थे तो उनका भी कहीं उल्लेख नहीं है।
आसाम में। और उन्होंने औरंगज़ेब को भी हराया था।
औरंगज़ेब को भी हराया था, बहुत सारे लोगों को भी हराया था, बख्तियार खिलजी को भी हराया था। तो मतलब कोई भी ये तुर्की, मुग़ल इत्यादि जो भी असम तक पहुँच पाए थे, सभी को हराया था। अंत में सिर्फ अंग्रेज़ों ने उनको हराया, मतलब 600 साल तक उन्होंने सबको हराया था। लेकिन आपको इनके बारे में कुछ सुनने को ही नहीं मिलेगा। तो इस तरीके से हमारे इतिहास को इस एक तरीके से लिखा गया जिससे हमेशा ये लगता है कि भारतीय हमेशा जाके हार जाते हैं। तो ये इस इस जो इस नैरेटिव को हम लोगों को बदलना ही पड़ेगा। तो एक ये है। अलग दूसरे चीज़ें भी हैं, जैसे <clears throat> हम लोगों ने सामुद्रिक दृष्टिकोण से हमारे इतिहास को देखा ही नहीं है। आपको लगता है कि ये सिर्फ कॉन्टिनेंटल लैंड बेस्ड हिस्ट्री है, ऐसा नहीं है। हमारे आप बंगाल के इतिहास को देखें या गुजरात के या केरल के, आपको ये सामुद्रिक जो संपर्क रहे हैं हमारे इंडोनेशिया से, कंबोडिया से, ओमान, व्यापार और
व्यापार के
के व्यापार इत्यादि और सांस्कृतिक तौर पे भी हमारे जो संबंध रहे हैं। तो इनके बारे में हमको कुछ सुनने ही नहीं मिलता है। तो दुनिया का सबसे बड़ा हिंदू मंदिर जो है वो भारत में है ही नहीं, वो कंबोडिया में है, अंकोर वाट। और आज भी इंडोनेशिया में बहुत जगह ऐसे हैं जहाँ हिंदू हैं, लेकिन हम लोगों को इनके बारे में मालूम ही नहीं है। हमारा जो असर पड़ा है इन सब देशों पे, जैसे इंडोनेशिया का नाम ही इंडिया से लिया गया है, इंडोनेशिया, उनके उन वहाँ रुपया, उनका जो करेंसी है वो रुपया है, उनका जो राष्ट्रीय जो सिंबल है वो भी गरुड़ है।
और वहाँ पे जैसे बाली में आप आप तो गए होंगे वहाँ पे, उसमें आपको सिंबल्स दिखते हैं बड़े बड़े
नहीं, बाली जो द्वीप है वहाँ नब्बे प्रतिशत लोग हिंदू हैं।
हिंदू हैं बिल्कुल।
तो
वैसे उस पर भी मेरे को एक छोटा सा सवाल ये पूछना था कि आ, लोग बोलते हैं कि जैसे हम आ, क्योंकि हम गुलामी में रहे हिंदू पिछले आठ सौ सालों से तो उसमें हमारे बदलाव आया मानसिक तौर पर भी।
जी। हाँ।
तो अगर बाली के हिंदुओं को ऐसा कोई वो नहीं रहा तो वहाँ पे हम कुछ बदलाव देखते हैं क्या कि वो जो बोलते हैं हिंदू मॉडर्निटी और एक यहाँ पे जो बोलते हैं ये अलग मॉडर्निटी है जो यूरोपियन कॉलोनियलिज्म से इंस्पायर्ड है।
नहीं, वहाँ भी कॉलोनियलिज्म हुआ था, वहाँ अंग्रेज़ों की नहीं, डच कॉलोनियलिज्म था, तो उनके ऊपर भी असर है, लेकिन अलग सा है। आ, लेकिन <clears throat> वहाँ भी वहाँ कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो भारत में लुप्त हो चुकी हैं, जो वहाँ मिलती हैं।
अच्छा।
तो एक तरीके से उनका जो उनके यहाँ का जो हिंदुइज्म है, कुछ जो परंपराएं हैं वो शायद ज़्यादा शुद्ध होंगी।
हाँ।
हाँ, लेकिन ये भी है कि वहाँ के लोकल इंडिजिनस कल्चर से भी उस उसमें मिक्सचर है। तो मतलब
जो तो हिंदू धर्म की विशेषता है ही।
हाँ, कि हर जगह जाके हम लोग लोकल परंपरा से आ, अपना संबंध रखते हैं और उसका उसको बढ़ावा देते हैं। ऐसा नहीं है कि
तो ये जाति प्रथा वगैरह है वहाँ पे नहीं?
वह भी है, लेकिन काफ़ी कम है
काफ़ी कम है।
और दूसरे तरीके का है। आ, <clears throat> लेकिन मैं कहूँगा कि हिंदू धर्म के जो वहाँ जो मंदिर हैं उन और उसका जो architecture वगैरह है वो हमसे काफ़ी अलग सा है। लेकिन ये नहीं कहूँगा कि ये आ, आ, सिर्फ आ, मतलब इंडिजिनस है, ये हमारे प्राचीन प्रथाओं जो हमारे यहाँ लुप्त हो चुकी हैं उन लोगों ने प्रिजर्व करके रखा है। तो वहाँ उन लोगों ने कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो आपको लगेगा अरे ऐसे ऐसा भी था, लेकिन आप जब वापस आएंगे हमारे पुराने किसी मंदिर में जाएंगे आप देखेंगे वहाँ है, लेकिन आज के जो नए जो मंदिर हैं उसमें नहीं दिखेंगे।
तब आपको महसूस होगा।
तो ऐसे ऐसे बहुत अच्छी अच्छी रोचक चीज़ें हैं जो आपको
ये अच्छा एक स्टडी रहेगा कॉन्ट्रास्ट करने की।
जी तो आप अन्य जगह में भी देखेंगे, वियतनाम में भी कुछ हिंदू हैं, पचास हज़ार के करीब पारंपरिक अभी भी हैं, आज भी हैं। एक ज़माने में वियतनाम भी पूरी तरह से हिंदू राज्य था। कंबोडिया, वियतनाम, थाईलैंड में भी वो वैसे बुद्धिस्ट है, लेकिन वहाँ भी आपको हिंदू धर्म का बहुत सारा इसका असर दिखेगा।
तो ये हिंदू धर्म जब वहाँ तक पहुँचा इसकी क्या कहानी है?
इसकी कहानी है कि शुरुआत में ये व्यापार से मैरिटाइम लिंक्स थे, कुछ लैंड रूट्स भी थी, लेकिन ये ज़्यादातर मैरिटाइम लिंकेजेस हैं। और दक्षिणी भारत से और पूर्व भारत मतलब कलिंग, बंगाल, आंध्रा और तमिलनाडु, इस जो ये समुद्र तट से बहुत लोग वहाँ व्यापार के लिए जाते थे।
अच्छा।
हाँ, और आना जाना रहा है, ऐसा नहीं कि सिर्फ एक एक तरफा रहा है, वो लोग भी यहाँ आते थे। जैसे नागापट्टनम है, नागा नाम हमारा जो ये पारंपरिक नाम है साउथ ईस्ट एशिया के लोगों का, वो है नागा।
अच्छा।
हाँ, तो नागापट्टनम जैसा है एक आज भी एक वहाँ बंदरगाह है जो नागापट्टनम नाम से जाना जा रहा है। तो इसका मतलब ही है कि ये नागाओं का ये शहर है।
अच्छा।
तो मतलब यहाँ वो ज़रूर आते होंगे, इतने लोग आते होंगे कि उनके नाम से।
नाम पे उसी पे रख दिया।
हाँ, तो जैसे और आना जाना बहुत था। जैसे आप एक डायनेस्टी है जैसे जिसका नाम है पल्लव, हाँ, अब हाँ तमिलनाडु में उनका जो मैट्रिलिनियल लाइन है वो शायद मलेशिया या कंबोडिया के इलाके से आया होगा यहाँ।
हम्म, तमिलनाडु। अच्छा।
हाँ, तो वहाँ की जो राजकुमारी थी उनसे किसी ने विवाह किया होगा उस आधार पे। लेकिन मैं ये इसीलिए बता रहा हूँ कि ये जो संबंध रहे हैं ये कोई पुरानी मतलब ये ऐसा नहीं है कि लोग भूल गए हैं, आज भी उसका असर दिखेगा।
हम्म,
और उनके बहुत जगह जैसे सिंगापुर हम कहते हैं, सिंहपुर यही तो नाम है, मतलब हाँ सिंह से है, जैसे जयपुर, उदयपुर, सिंहपुर।
सिंध से। हम्म,
तो <clears throat> हम ही लोग भूल गए हैं कि हम लोगों ने दुनिया पे कितना, आज हम जो हम लोग विश्व गुरु कह रहे हैं, ये नई बात नहीं है। हम लोग दो तीन हज़ार साल तक विश्व गुरु, वास्तव में हम लोग विश्व गुरु थे और दुनिया पे बहुत सारा हमारा असर पड़ा था।
हम्म,
लेकिन क्या हुआ है कि हमारे ही इतिहासकारों ने इसको दबोच दिया। एक तो अंग्रेज़ों ने किया, लेकिन अब तो हम पचहत्तर साल हो चुका है, हम लोग आज़ाद रहे हैं, तो इन पचहत्तर साल में हम लोगों ने क्या किया।
दूसरा कोई हम्म।
दुख की बात यह है कि मार्क्सवादी और नेहरूवादी जो इतिहासकार हैं वो चाहते ही नहीं हैं कि हम लोग अपने इतिहास में हमारे जो स्वर्ण युग के बारे में सोचे, क्योंकि उनको लगता है कि इससे किसी तरीके से राष्ट्रवाद बढ़ जाएगा। तो इसीलिए उसको उन लोगों ने दबोच के हटा दिया है हमारे इतिहास के किताबों से।
वैसे ये एक नया जो नैरेटिव आया है कि भारत का जो उत्पत्ति है वो उन्नीस से उसका इतिहास शुरू होता है। एक ये दूसरा आइडिया, कंपीटिंग आइडिया ये है कि भारत तो पाँच हज़ार साल, दस हज़ार साल पुरानी सभ्यता है। एक वो है और एक ये जो नया चला है, कहानी चली है कि उन्नीस में एक भारत बना, उससे पहले तो ये कह सकते हैं कि ब्रिटिशर्स जो आए थे उन्होंने भारत को जोड़ा, उससे पहले भारत की कोई था ही नहीं, भारत नाम की कोई चीज़ ही नहीं थी।
हाँ तो ये तो ब्रिटिशर्स बना, अंग्रेज़ तो ये चाहते ही थे कि हम लोग सोचे कि उनके आने के पहले हम लोग कोई एक राष्ट्र थे ही नहीं। अब मैं समझ सकता हूँ कि वो क्यों चाहते थे, क्योंकि कि वो बताना चाहते थे, देखिए हम लोग आए, यहाँ कोई था ही नहीं, कोई भारतीय ही नहीं थे, हम लोगों ने आपको एक एकत्रित किया, हमारे कारण से आप लोग एक साथ हैं। तो मैं समझ सकता हूँ कि विंस्टन चर्चिल ऐसे क्यों सोचते थे। प्रश्न ये है कि उन्नीस के बाद हमारे इतिहासकार, हमारे जो बुद्धिजीवी हैं, वो ये क्यों कहते हैं? कहते हैं इसलिए हैं क्योंकि वो चाहते हैं कि हम लोगों को सोचना कि एक ही परिवार के नाते हम लोग एक राष्ट्र बने। तो ये सोचिए कि अगर हम लोग भारत थे ही नहीं तो वंदे मातरम का जो लिखा गया उन्नीसवीं सदी में, तो हम लोग वो मातरम है कौन? ठीक कि नहीं? तो <clears throat> ये ये पूरी जो ये सोच है वो कहाँ से आई है? ये इसलिए चाहते हैं कि ये कहना चाहते हैं गांधी जी को हटा नहीं सकते इतिहास से, तो कहते चलिए ये बापूजी हैं फादर ऑफ द नेशन, तो एक बार फादर ऑफ द नेशन बन गया, उसका इससे क्या मतलब है, इसके पहले नहीं था, तो फिर उसके बाद चाचा जी भी हो सकते हैं, दामाद जी भी हो सकते हैं,
उसके बाद तो सारे बच्चे ही होंगे। <laughs> बिल्कुल सही बात है।
ठीक है। तो ये जो नैरेटिव है इसको इस तरीके से बैठाया गया है।
तो इसका यहाँ पे
जबकि जबकि आप जाइए पुराण में भी, विष्णु पुराण में साफ साफ कहा है कि हिमालय के दक्षिण में और समुद्र के उत्तर में जो ये प्रदेश है वही है भारत। ये लिखा है, ये मैंने नया थोड़ी लिखा है, ये तीन हज़ार, दो, दो हज़ार पाँच सौ, तीन हज़ार साल पुराना ये, ये ग्रंथों में अगर लिखा, लिंक किया गया है तो है। तो हमारे पास ये सोच थी कि ये, ये, ये जाम्बूद्वीप, ये ऐसे ऐसे बहुत सारे नाम हैं जिससे इसका उल्लेख होता है कि ये एक जियोग्राफिकल एंटिटी है और एक कल्चरल और सिविलाइजेशनल एंटिटी है।
और जो भारतवर्ष जिसको बोलते हैं उसका नाम की अलग ही एक कहानी है जो हरियाणा से शुरू होती है।
सो जी, तो इसमें भी ये इस, इसकी जो ये कहानी है इसको भी हम लोगों ने कहीं पढ़ाते नहीं है। तो लोग बहुत सारी कहानियाँ ऐसे हैं, एक है कि महाभारत के जो भरत हैं राजा, उससे है, नहीं ये नहीं है। वो भरत राजा की जो, जो से जो ये कहानी जुड़ी हुई है जिससे भारतवर्ष कुछ लोग कहते हैं, ऐसा नहीं है, उससे कहीं पुराना एक ऋग्वेद में भी एक जनजाति के बारे में लिखा गया है जिसका नाम था भरत या भारत या त्रुत्सु भी कहते हैं। ये जो जनजाति है वो हरियाणा में बसी हुई थी और सरस्वती नदी के तट पे, तो सरस्वती नदी कहाँ है? तो पहले तो ये मार्क्सवादी कहते हैं कि सरस्वती नहीं थी ही नहीं,
हाँ, अभी भी बोलते हैं कि ये हरियाणा सरकार जो रिवाइव करने का कह रही है कि ये तो
लेकिन इसमें कोई, इसमें बहस की कोई बात ही नहीं है। आप स्वयं जाके गूगल मैप्स में देख सकते हैं कि ये एक नदी थी। आपके घग्गर, जिसको आप हम घग्गर कहते हैं, वो पूरी तरह से हिमालय से पूरी ये गुजरात तक, मतलब गुजरात के रण ऑफ कच्छ तक इसका ये जो इसकी बहती थी और इसमें सात नदियाँ जाके जुड़ने वाली हैं। उसके बारे में महाभारत में लिखा गया है क्योंकि बलराम उसमें तीर्थ पे गए थे और कह, उन, उनमें कहते हैं कि हाँ सात सरस्वत हैं युद्ध के समय।
जब युद्ध हो रहा था।
तो ये पूरा लिखा हुआ है, ऐसा कोई है आ, मतलब मैं आ, बनावटी तो है ही नहीं, उसमें साफ साफ लिखा हुआ है। बाद में लिखा गया है कि ये नदी रेगिस्तान में लुप्त हो गई। आप आज भी कभी कभी बहुत ज़्यादा बारिश होता है तो ये घग्गर में पानी राजस्थान तक बहती है आज भी।
अच्छा अच्छा।
अभी जाएंगे शायद ये बरसात के समय आप में घग्गर में पानी मिलेगा।
हम्म।
तो किसी एक समय में ये सूखे के कारण, जो भी कारण से ये आज से चार हज़ार साल पहले ये, ये सूख गया और लुप्त हो गई। तो ये सरस्वती नदी जो है, जो लुप्त हो जाने की ये जो इस ये भी हमारे पारंपरिक ग्रंथों में लिखा गया है। तो ये कोई ये भी ये भी डॉक्यूमेंटेड है।
डॉक्यूमेंटेड
वो आप आर्कियोलॉजी पे भी देख सकते हैं कि ये सरस्वती नदी के तट पे बहुत सारी बस्तियां भी हैं और ये हड़प्पन सभ्यता की जो बस्तियां हैं उसमें सा, सा, साठ साठ प्रतिशत इस घग्गर नदी के इर्द गिर्द है। तो ये सिंधु नदी के पास नहीं है, ज़्यादा कुछ हैं उस तरी उस साइड में भी कुछ हैं, यमुना साइड पे भी कुछ है, लेकिन इसका जो मतलब मूल रूप जो है ये ये इसी सरस्वती नदी के इर्द गिर्द है। और एक और एक धारा है चौटंग जो कहा जाता है, वो दृषद्वती नदी थी, उसका भी उल्लेख है, उसे वो भी लुप्त हो गई थी। तो इन दोनों नदियों के इर्द गिर्द बहुत सारी बस्तियां हैं। अब प्रश्न है कि ये इन लोगों के बारे में हम क्या जानते हैं। अब हम लोग जब अवशेष निकालते हैं, उस अवशेषों में जो लिपि है उसको हम लोग अभी पढ़ नहीं पाते हैं, तो इसीलिए हम उसको पढ़ नहीं पाते हैं।
हाँ।
लेकिन हमारे परंपरा में इनके बारे में लिखा गया है, जैसे ऋग्वेद में साफ साफ बताया गया है कि सरस्वती और दृषद्वती दोनों नदी के बीच में एक जनजाति थी, उनका नाम क्या था? भारता।
जिस नाम से हम लोग अपने आप को पूरे देश को मानते हैं, लेकिन उस समय वो उसी जनजाति मतलब हरियाणा में रह, बसी हुई जनजाति का नाम था। अब <clears throat> किसी एक, अब इसका हम लोग डेटिंग नहीं ठीक से कब हुआ ये नहीं जानते हैं, लेकिन ये शायद पाँच हज़ार साल पहले, मतलब तीन हज़ार ईसा पूर्व में एक कोई वहाँ राजा थे इस जनजाति के, जिनका नाम था सुदास, और उनके गुरु थे वशिष्ठ। और क्या हुआ कि एक दस जनजातियों के एक महागठबंधन ने उन पे आक्रमण किया पंजाब के साइड से, हाँ मतलब पश्चिम के साइड से उन पे आक्रमण हुआ।
अच्छा।
तो इसमें वर्णन है कि सुदास और वशिष्ठ अपनी सेना लेके पश्चिम की ओर निकले और रावी नदी, मतलब परुष्णी लिखा है उसका, आज हम उसको रावी कहते हैं, उसके तट पे बहुत एक बड़ा सा युद्ध हुआ और उस युद्ध में इन दस इस जो महागठबंधन है उन पे उनको परास्त कर दिया गया। और उसके बाद जो सबसे पहला जो साम्राज्य रहा है हमारे इतिहास में, उसका निर्माण किया गया, जिसका नाम था भारत, क्योंकि वही जीतने वाले थे। अब फिर ये पूर्व की तरफ मुड़े, वहाँ यमुना नदी के तट पे किसी एक राजा थे भेड़ भेड़ा नाम के, उनको हराया गया। तो फिर सुदास सबसे बड़े, मतलब उत्तरी भारत में कम से कम सबसे बड़े मतलब उनके पास राजा थे। तो उसके बाद उन्होंने अश्वमेध यज्ञ किया जिसमें विश्वामित्र ऋषि आए थे। तो इस घटना के बाद क्या हुआ कि उन्होंने एक ऐसा का, काम किया जिसके कारण भारत और हिंदू धर्म का मतलब पुनर्निर्माण किया हुआ। उन्होंने उस समय की जो प्रथा थी कि जो भी जीता, जो भी राजा हुआ, जो भी जिस जिसकी भी जीत हुई, वो अपने उनके जो भी देवी देवता थे वो दूसरों पे वो उनका मतलब इम्पोज, हाँ उनको पूजेंगे, ऐसा उनका उस समय का प्रथा, उन, उस समय की जो प्रथा थी उसके बाद में भी रही है।
वो सब पूछेंगे उनको।
लेकिन उन्होंने क्या किया कि उन्होंने कहा कि जो भी जिनको भी हराया गया है उनके सभी देवी देवताओं को हम लोग पूजेंगे, सभी को।
अच्छा।
हाँ, और ये इसका साफ से वर्णन है ऋग्वेद के सबसे अंतिम जो सूक्त है उसमें इसका वर्णन किया गया। आइए बैठिए, उसका समनस्य सूक्त उसका कहते हैं। तो आप आइए, <clears throat> यज्ञ के चारों ओर सभी देवी देवताओं के लिए स्थान है। हाँ, एक से हम लोग इस इन सभी का को पूजें, एक इन, इन, और एक एक स्वर में हम लोग
तो सबको एक्सेप्ट कर लिया और एक तरीके से कोलिशन बन गया।
सबको एक्सेप्ट कर लिया गया। हाँ एक कोलिशन बना। तो ये है हमारी हाँ nation first instant nation building का।
नेशन बिल्डिंग प्रोजेक्ट का first instance हाँ।
अब इससे क्या हुआ कि ये जो विचारधारा है ये धीरे धीरे फैलती गई।
हम्म,
अच्छा इसमें भी एक नई चीज़ आपको जानने की ज़रूरत है कि हम लोग सोचते हैं कि आ, सिर्फ सभ्यता हमें उत्तरी पश्चिम इलाके में ये सरस्वती इलाके में ऐसा नहीं है। पूरे भारत में बस्तियाँ थीं शहरें थीं उनकी अपनी अपनी सभ्यताएँ थीं। उनके अपने देवी देवता प्रथा आज भी हैं।
जो आज भी है।
लेकिन क्या हुआ ये जो ये जो विचारधारा है ये बहुत शक्तिशाली विचारधारा है कि हम लोग सबको एक में बाँध देंगे।
तो इसको ये कह सकते हैं कि सरस्वती यमुना जो तहजीब एक तरीके से।
हाँ कह सकते हैं। तो फिर ये यमुना तक गई और फिर आप मतलब दक्षिण कावेरी गोदावरी सब जगह ये फैल गई। और इसका भी वर्णन है कि ये जो आइडिया लेके अगस्त्य मुनि गए दक्षिण की ओर और
जब वो पत, ये क्या बोलते हैं इसको?
विंध्या को पार कर, कर पार करके और दक्षिण की तरफ़ चले गए।
विंध्यास की वो
अब भृगु मुनि यहाँ भृगुकच्छ चले गए उनके उनके जो वंश के थे जैसे परशुराम वो केरल तक गए। तो ऐसे तरह का ये आइडिया फैलता गया। और क्या हुआ कि आप ऋग्वेद में जब सप्त सिंधु का नाम लेते हैं वो सिर्फ़ सरस्वती के जो उपनदियाँ हैं उसी से उसका उन्हीं का उल्लेख है।
तो Land of seven rivers
हाँ जब मैं land of seven rivers Rigveda में कहा जा रहा है वो सिर्फ़ हरियाणा है। लेकिन जब पुराण में कहा जा रहा है 2000 साल बाद वो अलग है।
वो अलग।
उसमें जब आप उल्लेख सुनेंगे तो सप्त सिंधु का मतलब है उसमें गोदावरी भी है कावेरी भी है नर्मदा भी है गंगा यमुना भी है सिंधु भी है। तो आप तो
तो मतलब देश का आकार भी बढ़ गया और उजड़ भी गया।
आकार बढ़ गया और इसका आकार जो है वो जियोग्राफिकल आकार तो पहले से ही है। मतलब भूगोल तो बदला नहीं लेकिन ये जो सांस्कृतिक कल्पना है वो बदल चुकी है।
भूगोल तो नहीं बदला।
तो आप ये देख सकते हैं कि और ये कारण ये है कि ये ऋग्वेद में जो ये जो कल्पना है वो कल्पना फैलती गई और उसके साथ साथ हमारी सांस्कृतिक जो कल्पना है वो भी फैलती गई और जब तक हम पूरे सब कॉन्टिनेंट में फैल गई और ये फिर जाम्बू द्वीप बन जाता है। तो यही तरीके से यही तरीका है जिससे मतलब हम लोग पूरे देश में ये जो आइडिया है फैल चुका था। अब ये भी कह सकते हैं कि ये आइडिया फिर इंडोनेशिया इत्यादि दूसरों जगह भी फैल हाँ।
वो तो फिर जाना ही था जब लोग जाएँगे तो।
तो अगर आज से 2000 साल पहले किसी को पूछते भारतवर्ष कहाँ है तो उसमें वो इंडोनेशिया मलेशिया इत्यादि को भी उसमें मान लेते।
अखंड।
अखंड भारत हाँ अखंड भारत अलग है, सांस्कृतिक तरीके से ये कहा जाता है, भौगोलिक तरीके से तो अलग है ही, लेकिन भौगोलिक तरीके से भी आप देखेंगे उस भौगोलिक दृष्टिकोण से भी सब कॉन्टिनेंट जो है एक बहुत साफ से ये इसका जो इसका जो आकार है वो बहुत साफ है।
सांस्कृतिक कॉन्सेप्ट भी है।
ऐसा कोई नहीं है कि
मतलब एक जगह से दूसरी जगह आराम से जा सकते हैं।
एक जगह से दूसरी जगह जा सकते हैं और ये इसका आकार जो है बहुत साफ है। ऊपर हिमालय है और दक्षिण में आ, समुद्र है।
प्लेन्स।
ये विष्णु पुराण में साफ से कहा गया है और बहुत जगह उसका उल्लेख भी है, इनकी सप्त नदियों की भी उल्लेख है। तो आप समझ लीजिए कि ये स्थान कहाँ है।
वैसे ये पूरा जो कहानी जो हमारे इतिहास लिखने का जो तरीका था, हम्म। जैसे इस इस तरीके की कहानियों की तरह कि ऋषि वहाँ पे गए और उन्होंने विंध्या को कहा कि आ, मुझे उस पार जाना है और अलायंस के लिए आ, तो उसको फिर वो नीचे हो गया। तो ये कहानी मिथ लगता है लेकिन एक तरीके से नेशन बिल्डिंग प्रोजेक्ट ही है।
हाँ, क्योंकि ये आइडियाज़ कहाँ कहाँ फैली। तो देखिए, मैं बंगाली हूँ, तो मैं एक हरियाणवी जनजाति के साथ मेरा क्या लगाव है, यही है कि मेरे पूर्वजों ने किसी समय इस दृष्टिकोण को अपना लिया कि ये भारतीय दृष्टिकोण है, ये हमारी सभ्यता है, इसको अपनाया, तो इसलिए मैं भारतीय हो गया हूँ। तो एक ज़माने में वो एक छोटी सी जनजाति की ये आ, से इस इस नाम का ये जुड़ा हुआ था, अब ये पूरे भारत में फैल चुका।
इसमें आपका जो मैरीटाइम हिस्ट्री के ऊपर जो बुक है उसमें गुजरात का जो रोल है, एक आपने तो बताया कि चलो साउथ ईस्ट एशिया का जो ईस्ट जो हमारा कोस्ट है उनका तो प्रभाव रहा ही है। इधर अगर हम वेस्ट कोस्ट की बात करें तो गुजरात का इनका क्या सांस्कृतिक प्रभाव रहा है यहाँ से लेकर रोमन एम्पायर तक?
हाँ, ये गुजरात, केरल, कर्नाटका, महाराष्ट्र, ये पूरे जो ये पश्चिमी समुद्र तट का जो ये के इतिहास का जो संबंध है वो है Greece, Roman empire, Persian empire, इस और ये <clears throat> खाड़ी के जो देश हैं उनके साथ। तो ये कांस्य युग से ही शुरू है इसका, इस इतिहास को शुरू किया जा सकता है। और उसमें हमारे इतिहास के हम लोगों ने तो लिपि को हम लोगों ने, हड़प्पन लिपि को अभी तक हम लोगों ने मतलब डिसाइफर नहीं किया है, लेकिन सुमर और मेसोपोटामिया इलाके में, मतलब आज जो इराक है, वहाँ की लिपि को हम लोग अब पढ़ पाते हैं। और उसमें लिखा गया है कि उनके पूर्व से कुछ व्यापारी एक किसी मेलुहा नाम के देश से आते थे।
मेलुहा बोलते थे।
हाँ और मेलुहा देश से वो जो व्यापारी आते थे वो वो, वो क्या क्या लाते थे? वो हाथी के दांत और मोर के पंख और मोर जो पक्षी है उसको भी लाते थे और कुछ ऐसे मतलब स्पाइस वगैरह वो <clears throat> मसाले वगैरह ले आते थे।
हम्म,
तो हाँ तब से ही है।
मसालों का तब से ही चलता है।
तो इससे हम समझ पाते हैं कि ये लोग भारत से कहीं से आ रहे थे, क्योंकि
ये मेलोहा का कुछ पता चला है कि क्या क्यों बोलते थे?
नहीं नहीं, ये एक जेनेरिक टर्म है, ऐसा नहीं है कि ये किसी एक छोटे से जगह से आए होंगे, एक जेनेरिक एरिया होगा, शायद गुजरात सिंध एरिया से होगा या हो भी सकता है कि महाराष्ट्र से भी, लेकिन एक जनरल एरिया से ये लोग आ रहे थे।
एटिमोलॉजी वाडवा का मेलोहा
हाँ लेकिन वो एग्जैक्ट एक कोई जगह है ऐसा शायद नहीं है। वो एक जैसे हम लोग अरब कहते हैं तो अरब अरब तो बहुत बड़ा सा जगह है, तो उसी तरीके से मेलुहा का शब्द का जो प्रयोग किया जा रहा है एक बड़े से इलाके के लिए किया जा रहा है।
तो ओरिजिन मेरे ख्याल से अभी पता नहीं चला है कि क्यों बोलते थे।
नहीं, जो स, ये तो है कि ये भारत के किसी अंश से है, क्योंकि जो मोर और हाथी के दंत और ये जो जो मसाले वगैरह ला रहे थे वो तो भारत में ही मिल रहा है, तो ये भारत के किसी अंश से आ रहे होंगे।
भारत में ही
और क्योंकि ये सबसे निकट है गुजरात, तो ये शायद गुजरात से आ रहे होंगे।
हम्म
हमारे पास अलग से ये भी मालूम है कि गुजरात में बहुत सारे पोर्ट्स थे, जैसे लोथल, लेकिन सबसे बड़ा जो पोर्ट था वो है धोलावीरा।
हम्म।
हाँ, और वो धोलावीरा आपको आज आप अगर मैप में देखेंगे तो आपको लगेगा अरे धोलावीरा तो बहुत अंदर, मतलब वो वहाँ से समुद्र की तरफ कहाँ से जा रहे थे, लेकिन उस समय में समुद्र का जो लेवल था वो अभी से चार मीटर ऊँचा था, तो, तो समुद्र जो रण, आज जो रण ऑफ कच्छ है तो उसके, हाँ, उसके ऊपर से समुद्र बह रही थी, तो उसके ऊपर से आप नाव लेके द्वारका की ओर से आप ये बहरीन, बसरा इत्यादि में जा सकते थे।
हाँ, ये नीचे। एक और जो हम जैसे पढ़ते थे बहुत सारे जैसे बड़े हुए तो अशोका के बारे में बहुत पढ़ते थे कि अशोका महान दो तीन महान थे एक अलेक्जेंडर एक अशोका और एक अकबर। तो अशोका क्या सच में महान थे?
नहीं, ये अजीब सी कहानी है कि अशोका ने इस मौर्य साम्राज्य का उन्होंने इसका इसकी स्थापना नहीं की थी। उसकी स्थापना तो आ, उनके दादाजी जो थे चंद्रगुप्त मौर्य और उनके गुरु चाणक्य, उन्होंने की थी। उसके बाद उनके पिताजी बिंबिसार, उन्होंने उस पर 40 साल के करीब उस पर राज किया। उसके बाद अशोक आए। अशोक वो आ, आ, वो उन्होंने अपने आ, सब भाइयों को मार डाल के राज पे के सिंहासन पे दखल कर लिया तो उस पर बैठ गए। तो पहले से ये याद रखिए कि हमारे हमारी मतलब सांस्कृतिक प्रथा में अशोक को चंड अशोक के नाम से जाना जाता है।
अच्छा।
हाँ तो उन उनके बारे में कुछ अच्छा ये कहा गया है ऐसा नहीं है। और ये भी अब ये चंड अशोक की बात ये सब मान लेते हैं, मार्क्सवादी भी मान लेते हैं, लेकिन उनका ये कहना है कि फिर अशोक ने सम्राट अशोक ने कलिंग पे आक्रमण किया, वहाँ बहुत नरसंहार हुआ और उसके बाद वो एक बौद्ध हो गए और एक पैसिफिस्ट हो गए। अब इसके लिए किसी भी जगह कोई सबूत नहीं है।
अच्छा।
सबूत ये है कि सम्राट अशोक इस कलिंग युद्ध के पहले ही बौद्ध थे।
हम्म, जी।
ये भी जितनी दूर तक सबूत है ये है कि ये बाद में भी उन्होंने बहुत जगह पे नरसंहार किए। आजीविका एक जाति थी और ये धार्मिक प्रथा थी, उन पे इन्होंने आक्रमण किया, उन्होंने बहुत सारे लोगों को मारा। जैन जो कम्युनिटी है उन पे, उनके ऊपर भी उन्होंने बहुत सारे अत्याचार किए, ये युद्ध के बहुत साल बाद तक।
अच्छा।
तो ये कहना कि वो फिर पैसिफिस्ट हो गए थे, इसके इसके लिए कोई सबूत नहीं है, जबकि सबूत है कि उन्होंने कुछ किया, उसके बाद भी न, लोगों पे आक्रमण किया न, कलिंग के बहुत साल बाद तक।
कलिंग के बाद।
जितनी दूर तक सबूत है, बहुत कम सबूत है, लेकिन जितनी दूर तक है वो बहुत साफ है कि उन्होंने किया। हाँ, कुछ कुछ जगहों में उन्होंने ऐसा लिख दिया है कि मैं सबसे प्यार करता हूँ, प्रेम करता हूँ, ऐसे ऐसे उन्होंने लिखा है, लेकिन किसी किसी भी नेता अगर कहता है कि मैं बहुत अच्छा हूँ तो उसके हम कभी उस पर हम लोग विश्वास करते हैं? तो क्यों अचानक से सम्राट सम्राट अशोक पे विश्वास करने लगे जो खुद कह रहा है कि मैं बहुत अच्छा हूँ? जितनी अलग से जो भी सबूत मिल रहे हैं वो तो सभी दिख रहे हैं कि उन्होंने दूसरों पे आक्रमण किया, बहुत सारे लोगों पे अत्याचार किया, वही दिख रहा है। और सबसे बड़ा ये सबूत है कि ये जो मौर्य साम्राज्य अशोक के जीते जी ये टूट टूट गया था।
अच्छा।
हाँ, उसका पतन तभी से शुरू हुआ है।
तो फिर कहाँ से महान हुए? तो तो औरंगज़ेब ने जैसे मुगलों का नाश किया वैसे ही।
जी, तो मैं कहूँगा कि उनका जो तुलना जो किया जा सकता है वो औरंगज़ेब से किया जाए कि औरंगज़ेब ने अपने भाइयों को मारा, फिर उन्होंने धर्म के आधार पे अपना प्रचार किया, फिर उन्हीं के जीते जी वो उस साम्राज्य का पतन हो गया।
एक और जो कहानी जो हमको सुनने को मिलती है वो ये है कि पहले हिंदुज़म, हिंदू धर्म का राज था, फिर ये सम्राट अशोक और उस समय फिर ये बुद्धिज़्म का ज़्यादा वो फैलाव हो गया और उसके बाद फिर ब्राह्मणिकल हिंदुइज्म आया, वापस रिफॉर्म आए आठवीं, ये कहाँ तक सही है ये कहानी की एक बार हिंदुइज्म एक बार बुद्ध?
तो ये जो कहानी है, ये ना ना ये जो कहानी है ये एक्चुअली एक यूरोपियन विचारधारा से और दृष्टिकोण से देख रहे हैं, क्योंकि उनके इतिहास में क्रिश्चियनिटी आई, फिर रोमन कैथोलिक्स आए, फिर उसमें प्रोटेस्टेंट्स आए, प्रोटेस्टेंट्स के साथ रोमन कैथोलिक के युद्ध हुआ, तो फिर रिफॉर्मेशन हुआ। तो उनकी इतिहास में इस तरीके की नैरेटिव चलती है। हमारे यहाँ हिंदू और बौद्ध में हाँ ये बौद्धिक स्तर पे बहुत सारे बहस हुए होंगे, लेकिन ऐसे कोई बहुत ज़्यादा ऐसे सबूत नहीं है कि बहुत युद्ध हो रहे थे, लोग एक दूसरे को मार काट रहे थे, ऐसा बहुत ज़्यादा हुए होंगे एक दो बार, जैसे मैंने सम्राट अशोका का जो जिक्र किया, लेकिन सम्राट अशोक के छोड़ के बहुत ऐसे सबूत नहीं है जहाँ मतलब बहुत मार काट हो रहा था। क्योंकि जैसे नालंदा लीजिए, नालंदा में आप तो हम सोचते हैं कि बुद्धिस्ट स्टडीज़ के लिए, लेकिन वहाँ वेद भी पढ़ाए जाते थे, वहाँ भूगोल भी पढ़ाया जाता था, वहाँ गणित भी पढ़ाया जाता था। ये और जैसे <clears throat> वहाँ जो और ये ये राजा शशांक जो बंगाल के राजा थे, वो कहा जाता था कि ये बुद्धिस्ट के अगेंस्ट है, लेकिन उसका जो ये जो नालंदा जो विश्वविद्यालय उन्हीं के इलाके में पड़ता था। हाँ, और नालंदा विश्वविद्यालय का जो की स्थापना भी हिंदू हिंदू राजा ये कुमार गुप्त के समय में किया गया था। तो ये ये कहना एकदम ही गलत है कि ये कोई एक कंपटीशन चल रहा था। ये मैं कहूँगा कि ये धार्मिक प्रथाओं में बौद्ध धर्म का भी एक स्थान है, हिंदू धर्म में भी शैव, वैष्णव, बहुत सारी प्रथाएँ हैं, और कोई एक राजा इस तरफ का था, कोई एक राजा दूसरे तरफ का था, शायद उसने अपने जिस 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 प्रथा में उसकी उसका जन्म हुआ या जिसमें उसका उसका विश्वास रहा होगा, उस हिसाब से उसने शायद एक में ज़्यादा पैसा दिया होगा, उसका थोड़ा सपोर्ट किया होगा, लेकिन पूरे देश में सभी चल रहे थे। और मैं कहूँगा कि ऐसा कोई बुद्धिस्ट पीरियड है ऐसा कुछ नहीं है। आ, आ, सभी का किसी न किसी आ, कोई ना कोई फॉलोअर्स थे, और कुछ एक किसी समय में कुछ ज़्यादा थे, कुछ कम थे, लेकिन सभी चल रहे थे। अंत में तुर्की जब आए तब उन्होंने पूरी तरह से बुद्धिज़्म को ख़त्म कर दिया।
और बुद्धिस्ट जो सेंटर्स थी जैसे नालंदा, उसको कम्प्लीटली उसका, उसको जला के राख में कर दिया। तो उसके बाद बुद्धिस्ट, बुद्धिज़्म का जो
पता हो गया। <clears throat> तो ये जो जैसे आप तो ऐसे कह रहे हैं कि जैसे महाराजा रंजीत सिंह ने पूरी टेंपल में जैसे डोनेशन दिया हाँ। या वो सोने का वो चढ़वाया तो अब हम कहें कि भाई वो सिख साम्राज्य था और वो कॉन्फ्लिक्ट था अगर उस तरीके से देखना शुरू कर दें तो हाँ समझ ही नहीं समझ ही नहीं पाएँगे।
हाँ तो फिर तो समझ नहीं पाए तो इतिहास को फिर समझ नहीं पाए। हाँ।
तो कहीं ना कहीं इक्वेशन उस तरीके का था कि बेशक वो सिख थे लेकिन फिर भी वो मानते ही नहीं थे अलग अपने आप को।
हाँ हाँ। हाँ और, और हाँ क्योंकि जब आप देखेंगे सिख जब अफ़गानिस्तान गए थे तो वो गजनी में गए और गजनी में वो सोमनाथ के जो पिलर्स थे उसको ढूंढ रहे थे। अब सोमनाथ के पिलर सिख राजा क्यों ढूंढ रहे? हाँ आप अगर काशी विश्वनाथ में जाएँगे वहाँ भी देखेंगे ऊपर का जो सोना लगा हुआ है वो तो राजा रंजीत सिंह ने दिया था।
तो आ, आपकी अभी हम बहुत मिस कर रहे हैं कि हिस्ट्री आप नहीं लिख पा रहे हैं लेकिन आपकी एक जो पुस्तक है जो बहुत साल से पेंडिंग है वो है हमारे जो क्रांतिकारी हैं जिन्होंने आज़ादी दिलवाने में बहुत महत्वपूर्ण योगदान दिया लेकिन उनका योगदान हम पढ़ते नहीं हैं पाठ्यक्रम में। उनके ऊपर थोड़ा सा जितना बता सकें क्योंकि अभी आपको समय भी की भी कमी है तो उन पे थोड़ा बताइए कि वो कि कैसा इतिहास था वो कैसे पढ़ाना चाहिए।
तो पहली बात यह है कि हम लोगों को जिस तरीके से जो स्वतंत्रता संग्राम के बारे में बारे में हमको पढ़ाया जाता है तो उसको आपको पढ़ के लगेगा कि <clears throat> हम लोग मतलब अंग्रेज़ों के नीचे एक बार वो अठारह सौ सत्तावन में थोड़ा सा जो विद्रोह हुआ उसके बाद हम लोग सब चुपचाप बैठे थे फिर बीच में गांधी जी आए उन्होंने सबको कहा कि आप मतलब थोड़ा ये मतलब बहुत ही अहिंसा के तर, और सत्याग्रह के माध्यम से आप अंग्रेज़ों को अनु अनुरोध करें कि वो चले जाएँ। तो अनुरोध करने के बाद वो कुछ साल उन्होंने सुना फिर वो चले गए। तो बहुत शांतिपूर्व तरीके से हम लोग स्वाधीन हो गए। लेकिन अगर आप उस समय के अखबारों को पढ़ें या उस समय के जो जर्नल जर्नलिस्ट और लेखक थे उन उन उनकी किताबों को पढ़े तो देखेंगे कि ये ये जो नैरेटिव है ये एकदम ही सही नहीं है। और ये सशस्त्र जो संग्राम रहा है उस उसका जो ये योगदान है वो वो शायद ये गांधीयन और कांग्रेस संग्राम से से शायद ज़्यादा कम तो नहीं है शायद ज़्यादा ही है। और तो प्रश्न ये है कि इस नैरेटिव को कैसे बताया जाए। तो चूँकि ये जो ये जो घटनाएँ हैं, ये तो कुछ सत्तर साल पहले ही हैं तो इनको भुलाया नहीं गया है क्योंकि भगत सिंह चंद्रशेखर आज़ाद उधम सिंह, रासबिहारी बोस, इनके नामों को लोग जानते हैं लेकिन इनको मालूम नहीं होगा।
लेकिन इसमें ऐसे ऐसे देखते हैं कि ये सब अलग अलग
अलग अलग थे और उन्होंने एक किसी ने इंडिविजुअली खड़े होकर कुछ कर दिया, लेकिन ये जो इनका, इनकी जो धारा है, उसके बारे में किसी को पढ़ाया नहीं जाता है और कहीं भी लिखा नहीं है।
बम फोड़ दिया
मैं मैं हताश हो गया कि इतने सब जाने माने लोग जो हैं, उनके बारे में किसी किसी ने ठीक से इस तरीके से नहीं लिखा जिससे आप समझ पाएँ कि इन, इनकी लीनिएज क्या है और ये क्या करना चाहते थे।
क्या करना चाह रहे हैं?
तो आज जैसे आप श्री अरबिंदो के बारे में हम जानते हैं तो हम सोचते हैं कि हाँ ये ऋषि हैं, ये स्पिरिचुअल गुरु हैं इत्यादि। लेकिन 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 ये उन्नीस सौ और इन 1910 के बीच में ये क्रांतिकारी थे और इनका योगदान क्रांतिकारी संग्राम में बहुत ही ज़्यादा था और वो कांग्रेस में भी थे।
उन्नीस सौ दस के बाद।
कांग्रेस में ये गरम दल था, उसके भी ये एक बड़े नेता थे।
ये गरम दल नरम दल हम क्यों बोल रहे हैं?
हाँ ये भी एक प्रश्न है, हम गरम दल नरम दल क्यों इस्तेमाल कर रहे हैं?
तो British बोलते थे।
British वो एक्सट्रीमिस्ट और, और मॉडरेट कहते थे।
वही
आप इन शब्दों के इस्तेमाल से आपको लगेगा कि मॉडरेट अच्छे थे और एक्सट्रीमिस्ट किसी तरीके से बहुत उग्रपंथी थे।
ये गड़बड़ कर रहे
ये नहीं है। एक्सट्रीमिस्ट जिनको हम कह रहे हैं वो कौन थे? लाल बाल पाल। और ये बाल कौन है? बाल गंगाधर तिलक। वो क्या मांग रहे थे? वो कह रहे थे पूर्ण स्वराज। वो कौन से खराब चीज़ कह रहे हो? कोई उग्रपंथी चीज़ है? वो तो साफ़ सही चीज़ कह रहे थे।
वो बीस साल बाद तो गांधी जी ने भी तो वही मांगा।
तो हम हाँ हाँ तो तो किस शब्दों का इस्तेमाल करना चाहिए? हम लोगों को जो शब्द यूज़ करना चाहिए जो उस समय इस्तेमाल किया जा रहा है, जैसे श्री अरबिंदो, उस समय उनका नाम अरबिंदो घोष से जाने थे, जाना जाता, वो यूज़ करते थे लॉयलिस्ट और नेशनलिस्ट।
हम्म, ये अच्छा है।
हाँ तो तो जो राष्ट्रवादी हैं वो लाल बाल है, उनको गरम दल कह रहे हैं आप, लेकिन वो राष्ट्रवादी हैं। और लॉयलिस्ट है मतलब वो उसका हिंदी का उसमें क्या अनुवाद होगा मैं नहीं जानता, लेकिन वो जो मतलब अंग्रेज़ों के आ, मतलब उनके उनके साथ काम करने वाले लोग थे।
सिपोइस टाइप कह सकते
हाँ तो आप सोच लीजिए आप कि जो शब्दों का इस्तेमाल है उसी में हम लोग पहले से ही उस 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 मतलब क्रांतिकारी विचारधारा को पहले से ही हम लोगों ने नकार दिया है।
हम्म।
और फिर आप आपको फिर नहीं नहीं बताया जाता है कि प्रथम विश्व युद्ध में जर्मनी के साथ मतलब जुड़ के बहुत सारी मतलब क्रांतिकारियों ने, जैसे रास बिहारी बोस, सचिंद्रनाथ सान्याल, बाघा जतीन इत्यादि, इन्होंने कोशिश की थी एक अठारह सौ सत्तावन जैसा एक मतलब एक विद्रोह हो।
क्रांतिकारी
अब सफल नहीं हुए वो अलग बात है, लेकिन ये छोटी मोटी सी ये कोई प्रयास नहीं थी, मतलब ये ये ग्लोबल लेवल पे एक बहुत बड़ा सा ये साजिश रहा था। और ठीक है, अलग बात है ये, ये सफल नहीं सफल नहीं हो सका, लेकिन ये
वो तो उनको भी नहीं पता था सफल क्या पता हो ही जाते तो उस समय आज़ाद हो जाते।
हाँ सफल हो हो भी जाए, हाँ तो हो सकते थे, उस समय हो जा सकते। और फिर आ, उन आ, ये आ, ये जो आज़ाद हिंद फौज का जो जो निर्माता थे वो कौन थे? वही रास बिहारी बोस थे, जिन्होंने फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में जो जो प्रयास कोशिश की थी वही वो द्वितीय विश्व युद्ध में वही कर रहे थे।
कोशिश की। दूसरे में भी वही उनको ही बुलाया गया हाँ।
तो आज़ाद हिंद फौज का जो गठन हुआ वो वो कि ये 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 प्रयास दूसरे बात की बात किया गया था।
ये बहुत लोगों को नहीं पता है वो सोचते हैं कि सुभाष चंद्र बोस
सुभाष चंद्र बोस बाद में आए थे, रास बिहारी बोस ने ये जो गठन किया गया था रास बिहारी बोस ने सिंगापुर में किया था पहले, और ये उन, उन, उनके दूसरी वाली ये प्रयास थी।
बाद में। लेकिन वो बहुत बूढ़े
तब तक वो बहुत बूढ़े हो चुके थे और नेताजी तब जवान थे, तो रास बिहारी बोस ने ही नेताजी को इसको सौंप दिया था, इसके नेतृत्व को। तो इसीलिए ये ये जो कहानी है, और ये भी नासफल रही क्योंकि द्वितीय विश्व युद्ध में जापान का हार मानना पड़ा, तो आज़ाद हिंद फौज को भी नेचुरली हार मानना पड़ा।
हम्म।
लेकिन ये हार उस तरीके से नहीं था कि मतलब संग्राम वहीं ख़त्म हो गया, बैठ गए, क्योंकि जब ये जो सैनिक थे उनको जब लाल किला लाया गया, तब भारतीय नौसेना में एक बहुत बड़ा सा एक विद्रोह हुआ 1946 में।
बैठ गए हाँ। विद्रोह।
सो छियालीस के जो विद्रोह के बारे में भी हम, ये नेवल म्यूटिनी है उसके बारे में भी हम कहीं पढ़ाते नहीं हैं ये, लेकिन ये भी कोई छोटी मोटी सी कोई घटना नहीं थी। हाँ, इस विद्रोह में बीस हज़ार के करीब नेव नेवी के सेलर ने म्यूटनी किया, उनने 80 के करीब बैटलशिप्स को कैप्चर किया, और फिर जब मुंबई में और फिर कलकत्ता, कराची इत्यादि में भी सब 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 फैल गई।
मुंबई में शायद। सब जगह फैल गई।
और उसकी
तो इसका कितना योगदान था आज़ादी में? क्योंकि अंबेडकर जी तो कहते थे कि गांधी ने नहीं हमको तो सुभाष ने आज़ादी दिलवाई।
इसका ये ये हाँ तो तो अंबेडकर जी सही कह रहे हैं, क्योंकि अगर आप इस तरीके इस दृष्टिकोण से देखें तो ये दिखेगा कि आप आपने पहले ही विश्व युद्ध में एक कोई प्रयास किया, वो ना सफल रहा, फिर आपने द्वितीय विश्व युद्ध में और बड़े बड़े तरीके से, और ये कुछ हद तक सफल रहा क्योंकि ये आज़ाद हिंद फौज का गठन तो हुआ। अलग बात है कि वो विश्व में युद्ध में हार गए, लेकिन गठन तो हुआ। और ये तीसरा ये जो प्रयास रहा जो सफल रहा, क्योंकि सैंतालीस में जो
हम्म।
ये जो म्यूटनी के बाद, उसी म्यूटनी के होते हुए ये इंड
उस समय प्रधानमंत्री भी बदल गए थे उनके, क्लेमेंट एटली वो
हाँ और क्लेमेंट एटली ने उसी
उसी दौरान था वो।
म्यूटनी के दौरान इंडिपेंडेंस होने का ऐलान किया था।
अच्छा।
तो ऐसा नहीं है कि उनको मालूम था कि अब हाथ से निकल चुका है भारत, तो अब इसको किसी तरह से यहाँ विभाजन वगैरह करके हम लोग चले जाते हैं।
हम्म। तो ये कहीं ना कहीं ये ऐसा नहीं है कि वो बस उनका जो सेकंड वर्ल्ड वॉर में जो उनका शक्ति कम हुआ सिर्फ उसकी वजह से नहीं भागे, ये म्यूटिनी जो हुआ, जो आर्म्ड फोर्सेस में हुआ, उसकी वो, वो मेन कारण था।
जी, क्योंकि वो हमारे ऊपर किस आधार पे वो लोग राज कर रहे थे, इसके कि हमारे यहाँ जो सशस्त्र सेनानी थे वो उनकी जो उनके तरफ जो लॉयल्टी थी उसके आधार पे थी।
हम्म,
अब जब ये लॉयल्टी ख़त्म हो चुकी है, अब जब यहाँ साफ साफ यहाँ मतलब विद्रोह का एक माहौल है, तो फिर उनको समझ में आ गया कि अब भारतीयों को हम लोग इस पर राज नहीं कर सकते। तो फिर उन्होंने निर्णय ले लिया कि हम लोग वहाँ से चले जाएंगे, तो पहले हम लोग विभाजन कर देते हैं, फिर हम लोग चले जाते हैं। तो एक साल के इस नेवल म्यूटिनी के एक साल बाद हम लोग स्वाधीन हो गए।
हम्म। वैसे ये पुस्तक कब लिख रहे हैं? कभी टाइम धीरे
नहीं, दिख रहे हैं, धीरे धीरे लिख रहा हूँ इस पर। इसका रिसर्च मैंने ज़्यादातर, मैं कहूँगा कि निन्यानवे निन्यानवे प्रतिशत के करीब मैंने कर लिया है, और लिखना है मुझे, अब समय नहीं मिलता है।
अच्छा नहीं ना,
देखिए अभी फिर अब अब मैं आ, ये इकोनॉमिक सर्वे और बजट लिखने में लग जाऊंगा तो वो फिर से रुक जाएगा।
बहुत। मैं उस पर एक बात कहना चाहूँगा कि मतलब 2014-15 के बाद जब से आपने इसमें सहयोग देना शुरू किया है तो जो क्वालिटी है वो एकदम से इतनी बढ़िया हो गई है। इकोनॉमिक सर्वे पहले तो ऐसा लगता था कि कोई भी इकोनॉमिक सर्वे में जो लिखा जा रहा है वो अच्छा तो है, पर वो कभी नीति में नहीं आता है, सरकार की नीतियों में वो दिखता नहीं है। लेकिन अभी लग रहा है कि इसमें जो पढ़ रहे हैं वो शायद कल आ, सरकार की नीति में दिखेगा। तो वो एक बहुत बड़ा बदलाव आया। और जो क्वालिटी है इकोनॉमिक सर्वे का, आईएएस के जो प्रिपरेशन करते हैं उनको ज़्यादा पता होगा, लेकिन मैं भी जैसे तीन चार साल से पढ़ रहा हूँ तो बहुत अच्छा लगता है, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और आशा करते हैं कि जल्दी आपकी ये आप पुस्तक ख़त्म कर पाएंगे। आ, क्योंकि आज इकोनॉमिक्स पे नहीं था, लेकिन एक छोटा सा बहुत आखिरी सवाल इकोनॉमिक्स पे पूछना चाहूँगा कि जीडीपी का डेटा आज आने वाला है फर्स्ट क्वार्टर का। आ, क्योंकि मैं जब भी आपको सुनता हूँ इकोनॉमिक्स पे तो थोड़ी आशा बंधती है कि हाँ कुछ ना कुछ अच्छा होगा आगे जाके, तो उस पर थोड़ा कुछ गुड न्यूज़ दे सकें। अच्छा, क्योंकि
नहीं, अभी तो मैं कुछ नहीं कह सकता, ये तो वैसे भी ये
मतलब वैसे प्रोजेक्शन नहीं, not in numbers, but हाँ हाँ निकल आएगा।
production तो वैसे भी जब तक ये दिखाएंगे तब तक ये तो निकल ही आएगा। लेकिन ये मैं कहूँगा कि देखिए, ये विश्व के अर्थव्यवस्था पे जो इसका जो मतलब प्रभाव पड़ा है इस महामारी का, ये तो कम नहीं है। इसमें भारत पे भी प्रभाव है, दुनिया के सभी देशों पे प्रभाव है। लेकिन फिर भी ये कहूँगा कि ये इस मतलब इस, इसके बावजूद हमार, हमारी अर्थव्यवस्था इस स्थिति में आज है और बहुत सारे हम लोगों ने देखा होगा आर्थिक बदलाव भी हम लाए हैं। इसके लिए, इसलिए हम इस स्थिति में हैं कि जब भी ये महामारी की ये जो क्रम है जब इस समाप्त हो जाएगी तो हम लोग बहुत ही जल्दी इस इकोनॉमी को खोल के चला सकेंगे। लेकिन हमारी ये परिस्थिति ये है कि चूँकि ये तीस थर्ड वेव कभी भी आ सकती है तो हम लोग पूरी तरह से इस पर हम लोग एक्सेलरेटर पे पाँव दबा नहीं पा रहे हैं। लेकिन जब भी हमको अवसर मिलेगा हम लोग दबाएँगे। लेकिन ये कहूँगा, लेकिन हम लोग अचानक से नहीं दबाना चाहते क्योंकि आपने देखा होगा कि पिछली बार भी फ़र्स्ट वेव के बाद हम लोग एक्सेलरेट कर रहे थे, फिर दूसरा दूसरा वेव आ गया है, तो उस पर फिर से हम लोगों का मानी गति में
हाँ मतलब ये ये तो मेरे को पूछना ही था, लेकिन अभी समय नहीं है, क्योंकि जो आपका एक और एक्सपर्टीज़ है वो है कि अनिश्चितताओं का जो ये हमारा विश्व बन गया है उसमें कैसे पॉलिसी मेकिंग करें, लेकिन वो कभी दोबारा किसी और दिन करेंगे।
किसी और दिन करेंगे उस पर बात।
तो इतना समय दिया सर, बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so मच.
धन्यवाद, नमस्कार।